उससे करेगा चर्चा दोसों से अधिक लोग सम्मेलन में भाग ले रहे हैं कल्यानकारी योशनाओं तक आसान पहुँच और सेवा वित्रन में गोवत्ता पर विशेश दोर देने के साथ सम्मेलन में भूमी और संपत्ती, बिजली, पेजल, स्वास्थे और स्कूली शिक्षा जैसे पांच उप विश्यों पर चर्चा की जा रही है इसके अलावा साइबर सुरक्षा, उभरती चुनोतिया, आर्टिफिशल इंटेलिजन्स पर परिप्रिक्ष, राज्यों की भूमिका, योजनाओं और स्वाइत संस्थाओं का युक्ती करण जैसे एहम विश्यों पर विश्यों सत्र आयो जित किये जा रही है इनके लावान अश्यामुक्ती, परियतन संवर्धन, राज्यों की ब्रांटिंग और भूमिका पर भी चर्चा की जा रही है होर तलब है कि सम्मेलन का पहला संस्करन, 2022 में धर्मशारा में और दूसरा इस वर्ष दिल्ली में आयो जित किया गया था इस मौके पर असम के मुखे मंधुरी इमंत विस्व सर्मा उल्फा के अरबिंद राजखोवा नीत वार्ता समेत गुट के एक दरजन से ज्यादा शीष नेता मौजूद रहेंगे इस समझोदे में आसम से जोले लंबित समय से लंबित राजनितिक आर्थिक और सामाजिक मुद्धु पर गोर किया जाएगा इसके लावा समझोदे के तहट मौन लिवासियों को सांस्कृतिक सुरक्ष्या और भूमी अधिकार भी प्रिदान किया जाएगा परेश बरुआ नीत उल्फा का कट्टर पंथी धड़ाय समझोदे का हिसा नहीं होगा सरकार कियों से उल्फा गुट से बातचीत करने वाले अधिकारियों में खोफिया ब्योरो के निदेश अक्तपन डेका और पूरुतर मामलों पर सरकार के सलाकार एके मिश्रा शामिल है जेडियों की राज्ट्रिय कारेकार्णी और राज्ट्रिय परिशत की अलग-अलग बैठके आज नई दिल्ली में पार्टी मुख्याले में होगे इस बैठक पर सबकी नदर है बैठक के दौरान राज्ट्रिय पस्ताव और अन्ने कई हैं मुद्दों पर चर्चा होगे साथी दोनों बैठकों में 2024 के लुक्सभाचुनाव और 2025 में बिहार में होने वाले विधानसभाचुनाव की रन्नीत पर भी चर्चा होगे आज होने वाली बैठक से पहले कल जेडियू के शीश निताओं के बीच विचार विवर्ष का दौर पूरे दिन चलता रहा कल पूरे दिन जेडियू ध्यक्षराजी वंजन सिंग उर्फ लरन सिंग की इस्तीफे की अफवा उर्थी रही कल बिहार के मुख्य मंटरी नितीश कुमार के दिल्ली पहुचते ही लरन सिंग ने उनसे मुलाकात की ऐस मुलाकात के बाद नितीश और लरन सिंग साथी पाटी दफ्तर दिखले जहाँ दोनोंBen पाटी पदाधिकारियों के साथ बैठकी बैठक होने वाले दोनों बैठकों के एजेंडे को अन्तिन रूप दिया गया अमेरीकी बाजारों में सीमी दारी बेकारवार दाओ तिरपन अंक चड़कर रिकॉर्ड उचाई पर बंद संथी 500 भी रिकॉर्ड उचाई पर लेकिन नस्डेक दिन की उचाई से करीं पचास अन्फिस्टला एशियाई बाजारों मिला जुला कारुवार गिफ्ट लिफ्टि करें बीस संक चड़कर एकिजार नो सुपचास के पास जापान और हॉंकों के बाजार करीं चौथाई परसेंट कमजोर लाल सागर से शिपिंग की चिंता थोड़ी कम होने से कच्चे पील पर दबाओ ब्रिंच क्रूड अटर डॉलर तक फिसला डॉलर और बॉन डीड में हलकी मजबूती से सोने पर दबाओ कॉमिक्स पर सोना दुहजार रस्ती डॉलर के नीचे F.I.I.S. की लगातार दूसरे दिन कैश मार्केट में बड़ी खरिदारी कल 4,350 क्रूल रोपे से ज्यादा केश शियर खरीदे आसे जनवरी सीरीज की होगी शुरुआत निफ्टी में 89 परसेंट तो निफ्टी बैंक में 80 परसेंट का बढ़िया लोल उवर स्टील पाइप कंपनियों पर डेम कैपिटल बुलिश वीनस पाइपस और रतना मड़ी मेंटल्स पर खरिदारी के राय के साथ कवरिज किया शुरू वीनस पाइपस पर 1810 रुपे वहीं रतना मड़ी करे दिया 3950 रुपे का लख्ष फेडरल बैंक और एकविटा स्मॉल फाइनेंस बैंक रहेंगे फोकस में आरविया ने आईसी एसे आई परडुशल एमसी को दोनों बैंकों में करीब दस परशन्ट हिस्सदारी खरिदी के लिए दी मलजूर। दाइरेक्टर को देना होगा जवाब सीवी ने अपाउं के पुष्टी पर जारी किया कंसल्टेशन पेपर 18 जंगरी तक सभी पक्षों से मंगे सुझाओ। नमस्कार सौगत है आपका 89 स्वधिश पर आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग स्वधिश। आखरी कारोबारी दिन और क्या को दीता है ये पूरा का पूरा महीना और हम साल भी कहें तो करी 20% के आसपास की रिटर्न मिले हैं। 2024 में कदम रखने को हम तयार हैं और आखरी कारोबारी देना आपको तमाम हम आकड़े दिन भर लेकर आएंगे वाजार से जुड़े हुए और उन शेयरों से जुड़े हुए जहाँ पर आपको कमाई हुई हैं। साथ ही वो शेयर भी बताएंगे जहाँ पर आपके लिए मौके बन सकते हैं। निफ्टी का नया पिन कोड हम लगातार चला भी रहे हैं और उसके तरफ कम सकम गिफ निफ्टी का अदम बढ़ा चुका हैं। आप देखेंगे हलके से गेंस हाला की वहाँ पर हैं। अगर हम ग्लोबल मार्केट की बात करें तो डाउ, S&P वहाँ पर हमने तेजी देखी। नेस्डिक की बात रहे हैं तो डे हाई से थोड़ा सा नीची आकर बंद हुआ लेकिन तीनों के तीनों इंडाइसिज रिकॉर्ड उचाई के आसपास ही कारवार कर रहे हैं। जरा विस्तार से समझते हैं कि ग्लोबल मार्केट का मूड कैसा है और कौँसे वो आकड़े हैं जो आज बाजार के लिए एम होंगे बाजार पर आज थोड़ा बोड़ा असर भी डालेंगे। हमारे सेयोगे विश्तार रोज की तरह हमारे साथ जुड़े हैं। जरा विश्तार पर है नाजडेक में मामली कमजोरी दिखी कह सकते हैं कि दायरे में ही कारोबार दिखा है। तो टीनो इंडेक्स के इस साल की अगर बात करें तो डाउ जोन्स ने करीब करीब 14% के आसपास की तेजी दिखाई है 2023 में। हुआ ही S&P 500 ने इस साल करीब 25% और नाजडेक जिसमें 44% से ज्यादा की तेजी इस साल देखी है। और AI को लेकर जो बज पूरे मार्केट में बना है उसका फायदा यहां पर मिला जिसमें Microsoft एंवीडिया जैसी कंपनियों में जबरदस तेजी दिखी। हलाकि broader market में भी कापी tech share हों में अच्छी rally दिखी। जिसे पूरा साल जबरदस रैली वाला भरा रहा अमेर की बाजारों के लिए रसल टू ताउचे जो small cap index है यहां पर भी जबरदस तेजी दिखी। पूरे दोनो महिने नॉमबर और December में यह 3rd 2 महिने की सबसे बड़ी तेजी यहां पर भी दिखी। और पूरे साल में भी यहां पर भी 2018 की तेजी दिखी। US jobless claim के जो data थे उसमें भी बहुत ज्यादा बदला होना हुए 12,000 के jobless claim में बढ़ोतरी हुए है जो 2,14,000 के आसपास के जो नंबर है वो 2,18,000 के आसपास यहां पर नंबर आये है jobless claim के pending home sales जो पुराने घरों की बिक्री होती है उसमें काफी कमी आई है year basis पर गिरापट और भी ज्यादा थी month और month basis पर 5% से ज्यादा की गिरापट थी यानि पुराने घरों की बिक्री record मिचले अस्तर पर है टेक कुछ आयम डेटा है आनने डेटा की बात करें तो US 10-year bond yield और dollar index इन दोनों में कल हलकी recovery ज़रूर देखने को ली हलाकि अभी भी 101 के नीचे dollar index है और 3.83 के आसपास अभी फिलहाल US 10-year bond yield है कच्चे तेल में वापस से गिराबट आई है 78 dollar के पास आगी आए अब US और France की तरफ से टासपोर्स maritime टासपोर्स वगएर वहां पर तैमात कर दिये गया लाल सागर में तो वो चिंटा कम हुई है कई सारी ऐसी shipping कंपनिया है जिरू ने कहा है कि वो वापस से shipping के लिए तयार इस रूट के जरिए लाल सागर के जरिए shipping करेंगे उससे यहाँ पर दबाब कच्चे तेल पर बना है गोल्ड की अगर बात करें तो यहाँ पर इस तीरता दिख रही थी कल हलका दबाब जरूर दिखा क्योंकि बॉन डिल डॉर डॉलर में यहाँ पर तेजी आई तो 2080 dollar के नीचे कॉमेक्स पर सोना फिसल गया तीन हपते के नीचे ले की जो उप्री असर था वहाँ से फिसला है तो यह कुछ मिले जूले संकेत है लेकिन बहुत बड़ी कबरे कुछ बाजार के लिए नहीं है तो लो नूज इस गुद नूज बाजार के लिए कहा जाता है तो हो सक कब से इंडिकेट कर रहा है कि शुरुआत तो ठीक ठाकी होगी एक बार समझ लेते हैं क्योंकि लगातार हमने तेजी देखी है पांस सत्र में और बहुत बढ़िया मोमेंटम लगातार बना हुआ है निफ्टी की बात करें हैं फिर बैंक निफ्टी की मतलब दोनों साथ है कि एफायज की कैश में अच्छी बाइंग आ रही है कल 4358 क्रोन रोपे की बाइंग आई है कैश मार्केट में उसके पहले दिन कह सकते हैं कि 3000 क्रोन रोपे की आसपास की बाइंग थी तो दू दिन में करीब 7500 क्रोन रोपे की आसपास की बाइंग एफायज की तरफ से आ आखरी कारोबारी सतर में आपका ट्रेड सेट अप के सरह सोना चाहिए, ये बताने के लिए हमारे से योगी डिंपी कालरा हमारे साथ जुड़ गए हैं, डिंपी आखरी क्या संकीत दे रहे हैं, देखें गिफ्ट निफ्टी तो बाईजार की तरफ बिलकुल कदम बढ़ा और करीब 82% के आखरी, 80% के आखरी का रोलोवर है, पांगिस्टी का और एवरेज है ये, क्योंकि तीन मंत से अब एवरेज चेक करते हैं, तो 78% बढ़ता एवरेज का तो स्लाइक की तो बहुता बेडर है, और रोलोवर, अब बात रोलोवर गी नहीं है, रोलोवर के अंद का खूब साथ दिया, ना के वर इस साथ दिया, बलकि नमबर तर डिसंबर दोनों मंत में साथ दिया, इसलिए आप देख पार है, मनदब तक पाइने सीज गई है पुरे साल की, और दो महीने का रिटर्न करीब 12% सूपर पोर्च का इंडाइसिंस का, अब एक और बात दी है कल अगर आप FIS के हिसाब के चेक करेंगे ना, तो आपको FIS का नमबर भी काफे पॉजिटिव दिखेगा, और FIS ने भी करीब कल खरीटरी की है, और उनका परसेंटेश लॉंग है, वो करीब 69% के आथ परसेंटा बन गया भी, तो ये भी एक इंपोर्टेंट आप्रा था ज इन परसेंट अपने ही साथे जरूर करते हैं जीए ज़िएक शक्रिया बिब्पेस जानकारी के लिए और ये सलाह दर्शकों को देने के लिए, लेकिन अब चुक्ए नई सीरीज के शुरुआत हो गई है, पिछले दू सीरीज बहुत ही शानदार भीते हैं, जन्वरी से बात परें तो आपके लिए कमाई के मौकी कहां पर बनेंगे क्यार चोकसी की हमेन कपाडिया हमारे साथ हमेन गुड़ मॉर्निंग सूपरभात बहुत शुक्रे आपका समय देन निकली बताइए किस तरह से सट अप करें बाजार में नहीं सीरीज के लिए और शेर कुंसी होंगे आपकी तरफ से आज जैसे आपने बताया नहीं से शुरुमेंट की शुरुमात है स्टॉक्वाइज बंदन बैंक मेरी तरफ से एक बाई बन किया रहा है स्टॉक्वाइज टेकनिकल पारमेटर से एक अपड़ की रिवर्सल का पैटन दिया है 55-day exponential moving average का सपोर्ट दिया है और आप इंट्राने मिकानिकल इंडिकेटर देखेंगे अभीशे एक गंटे दो गंटे में में स्टॉक्वाइज शॉक्वाइज दिया है तो बंदन बैंक एक इंट्राडे बाइक और रहेगा तू दोसो उन्चालीज के असपास की एंट्री दोसो चाटीज का स्टॉक्वाइज और दोसो टूफ़टीफाइज टार्गेट रहेगा रिस्रिवर्स शो रहेगा वन सूटू दूसरा स्टॉक बाइक और रहेगा लॉजिक अलमोस सिमिलरी है अभी शेख वो है शिप्ला शिप्ला हायक आप हाय बॉटम डेली चाट पे सब कुछ पॉज़गे और इंडिकेटर सपोर्ट में है मोविं आवरेज पे सपोर्ट लेके चल रहा है तो काफी स्टॉक्चर्ट में है अगर आप सट्रम यूज़ लेंगे और मेडियम का मेडिय स्टॉक ब्रेक आउट की तरफ बढ़ रहा है बारासो साट के आथ पास की एंटी रहेगी शिप्ला में वन तू फाइटू का स्टॉप लॉस रहेगा और बारासो चेहतर का टार्गेट रहेगा रिस रिवोर्ड रेशियो वन तू रहेगा बंदन को स्टॉप लॉस इंटाड़ वाई को रहेगा ठीक है हमें जी बहुत शुक्रिया आपका समय देने निकली और यह दो बहतरीन शेर हमारे दर्सकों को बताने के लिए तो आप हमेंन का पाडिया के अनभो का फाइदा उठाईए और यह दो शेर सिपला कल हमने देखा था कि दिन की उचाई के आसपासी बंध हुआ और बंधन बैंक कल के सतर में लोईर लेवल से एक अच्छे रिगवरी शेर में आये थी और हर निशान में बंध होने में यह शेर कामियाव रहा था आज भी आपके लिए मौके बनेंगी इसमें 245 के टार्गेट 249 रुपे 35 पैसे पर कल की क्लोजिंग है बंधन बैंक की लेकिन एक बड़ी एक खबर अगर अफवाहों से शेर के भाव में तेज उठा पटक देखने को मिलता है तो जल्द ही कंपनी के अधिकारियों और डारेक्टर्स को इसका जवाब देना होगा सेवी ने अफवाहों के पुश्टी पर कंसल्टेशन पेपर जारी किया है पूरी डीटेल के साथ हमारे सेयोगी अंकुर मिश्टा जुड़ गए हैं अंकुर बताइए क्या खबर है और ये फैस्टा क्यों लिया गया है जी है सेवी ने मार्केट वेरिफिकेशन आफ रूमर्स में एक जो सर्कुलर था वहाँ पे कुछ पे पर्टिक्लर ली असर हो रहा है वो materiality of events से define नहीं होगा बलकि उसमें price movement कितना हुआ क्या वो benchmark के हिसाब से अगर company को verify करना होगा तो ये criteria suggest किया गया है इसके अलावा suggestions ये भी दिये गए है कि अगर कोई बड़ा stock है जिसमें already price बहुत जादा है जादा मान लीजे वो 2000 या 3000 रुपे का उसका price है तो उसका थोड़े से percentage में भी in terms of number काफी बड़ा moment हो सकता है इसी तरीके से कोई छोटा stock है तो वहाँ पर percentage बड़ा हो जाएगा छोटे moment पे भी तो ये सारे बिंदुओं पर जो final consultation paper आएगा उस पर गौर किया जाएगा जो एक industry standard forum बनी थी उसने ये suggestions दिये हैं industry standard forum जिसमें CII, FIKI के लोग थे उन्होंने सेवी को suggest किया था कि किस तरीके से ये जो circular है जो पहले सेवी लेके आया था वो implement कैसे हो वहाँ पर ये suggestions दिये गए हैं अब इस consultation paper पर market में जो rumors जल रहे हैं उसको verify करेंगी ठीक है शुक्रिया अंकुर तो निश्चित पर बाजार के जो निवीशक हैं जो traders हम उनके hit में एक ही ये बहुत ही एक सही फैसला साबित होगा लेकिन आज ख़बरों के दम पर आज के लिए triggers कौन से हैं ये बताने के लिए हमारी सीवगी अशेशा उत्मनी जुड़ गई है अशेशा बताइए कौन सी खबरे हैं जो आज असर डालेंगे शेशेरों पर अपडेटर सर्विसेस की बात करते हैं रीसंटी लिस्टेड एंटिटी है तो 7.2% एक्विटी लॉक्ट इन थी अब ये शेरोल्डर्स ये शेर्स ओपन मार्केट में बेच पाएंगे तो शायद कुछ सेलिंग प्रेशर इस काउंटर में देखने को मिल सकता है अपनी मज़र अपडेट और सर्विसेस पर रखे इसके अलावा स्नोमैन लोजिस्टिक्स पर भी अपनी नज़र रखे प्रमोटर्स ने एडिशनल स्टेक खरीदा है कमपनी ने कल के ब्लॉक डील की बात करे तो गेटविट डिस्टी पार्क्स जो कमपनी के प्रमोटर एंटिटी है उन्होंने करीब करीब 4 लाख एक्विटी शेर्स खरीदे है ओपन मार्केट ट्रांजैक्शन के द्वारा तो इसके चलते हैं इस चॉक में भी आक्शन देखने को मिल सकता है इसके अलावा मेड प्लस की पर भी नज़र डालते है कुछ डेटिव आक्शन आता हुआ नजर आ रहा है जहां कंपनी को असिस्टिन्ट डिरेक्टर और्द ब्रक शेल्स लाइसंजिंग आथोरिटी से ऑर्डर मिले हैं कंपनी के कुछ स्टोर्स है तीन स्टोर्स है जहां के लिए सउस्पैंशन गिला है tax demand 1728 crores की ए tax demand है इसके साथ ही साथ 173 crores की penalty भी लगाई गई है तो शायद बड़ा demand है तो negative action इस counter पर भी देखने को मिल सकता है इसके अलावा Phoenix Mills की मात करते है तो इनको भी GST authorities से show cost come demand notice मिली है 2.73 crores की ए show cost come demand notice है negative action इस काउंटर पर भी देखने को मिल सकता है इसके अलावा Swan Energy की बात करते हैं तो कुछ fundraising plans के बारे में company ने exchanges को बताया जहां company ने कहा कि company में fundraising approved किया है QIP के दुआरा ये fundraising approved किया गया है 4000 crores का ये fundraising है तो Swan Energy पर भी अपनी नजर रखे Lemon Tree Hotels, meanwhile यहां पर कुछ expansion plans देखने को दिखाई दे रहे है जहां company में franchise agreement sign किया है उत्तराखन में company की नई hotel आ सकती है तो कुछ expansion plans यहां पर देखने को मिल सकते है इसको अलावा Oogro Capital याद रखे कुछ पिछले कुछ दिनों से focus में रहा है और बड़ा wealth creator रहा है यह counter आज फिर से board of directors की बैठक है जहां fundraising plans consider किये जाएंगे तो यह fundraising plans के चलते इस talk में भी action देखने को मिलेगा ठेक है, शुक्रे आशिशा यह तमाम जानकारी हमें बताने के रहे तो यह share आज फोकस में रहेंगे ख़बरों के चलते लेकिन community market में कहां पर पैसा बनेगा एक छोड़ी से break के बाद आपको बताएंगी और brokerage houses के reports भी आपके सामने रखेंगे आपके जाए करेंगे कर गुक्त कर छाएंगे कर देंगे कर दो कर दो झाल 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 आप पच्छीस पुस्टेने करीब का मार्जिन इंजॉय करते हैं और मैं यह कहुना कि यह आसान नहीं होता होगा एक तरफ कॉस्ट एफिशेंसी लाना बजार में कॉंपोडिशन भी रहा है तो और आपने गाइड भी यह किया है कि आपको सस्टेनिबल दिख रहा है तो इसके ड्राइवर्स क्या है अगर तेज से पच्छी से के मार्जिन सस्टेन करेंगे दो तीन साल कौन से आप बटन प्रेस कर रह हम भी आपका अर्पाम से लाड़ीए तो जो भी हम जाएसिं काटेग्रीज ए उसमें हमेशा ब्रोग करने की हमें ले क्राइड हुम्ने रहा है ख़ी है और अट अलसु दा प्रॉडक्त ग्राइड वह में एक चिज़ोगा हम एक चीज़ो बहुत आदा अगा जैसी एट पक So we are a company that is first driven by bottom line and then revenue because only revenue growth cannot fuel sustainability. That is what we believe as a company. And this is why we carry so diverse portfolio. And we are doing such a product where we think that our consumers are willing to pay that price for the product and we ourselves are able to engineer that product at a lower cost. So that is the main reason which is what I feel that you know our margin is best in class. I have seen that you have also said that 18-20% of the growth of visibility you are looking for next 2-3 years. I would like to know that the growth is on which pillars you are looking for. And have you as a company some top line revenue targets in the next 3-3 years or 2-3 years? So I think we have said that 18-20% is a sustainable growth for the company as a whole on a consolidated basis. So this is a very achievable over the next 3 years. That is one of the major levers of growth as well. Plus our utilization is now 70-75% across channels. So there is a lot of growth potential with the existing capacity. The whole industry is growing. 10-12% growth is in the normal industry. It also involves a lot of unorganized market that is there in India today. So organized market is able to grow more well. And Selo I think is very well poised to grow at this rate at 18-20%. When I talk about margins, margins I think we hope to continue to maintain these margins. Because whatever we want to grow in categories or enter, there are all good margins of the lines. There are no one is, we are not going in any line where the margin would be hit. So exports are generally, normally, stationary, and we are not going to be able to grow in the other verticals. So we are mostly domestically driven by the other verticals. So as we are going to grow in the other verticals, we are going to grow in the percentage. Of course, stationary is going to grow in the percentage. And we are going to grow in our glassware products. And we are going to be able to increase that. But overall, this percentage is similar to our glassware products. or in the coming years, we are going to be able to increase that. So we are going to be able to increase that in the coming years. On-line sales is growing in India. On-line sales is growing in India. On-line sales is one of our view that we want to grow sustainably. Because online, you can see that there is a lot of clutter. And there are many brands, some brands come and go in the years. We are talking about D2C brands. But we will grow sustainably. And this, which is our percentage to sales, we will maintain our percentage to sales. We will maintain over the next few years. Thank you very much. Thank you very much. Because we have many questions from our side. Thank you very much. Thank you very much. I will continue to increase. Now, we will increase in some stocks. Some of the stocks will increase in the future. क्या के जाए एक काम करते है, cello का भी एक share ही है, लिस्टिड है भी और ये share भी अच्छा चल रहा, management को सुनी लिया है, संतोश मीन, आप थोड़ा फर्नमल्टील भी चेक करते हैं, अगरा सेलो के बारे में देख के बताइए, आपने इंफेक्ट देख भी लिया हुगा, आपको कैसे लग रहा है share? यह तो यह तो बात हो, is cello world की लेकिन अब कुछ शुक्स देख लिएता है, जो आक्षन मे हैं और कुछ ओर ट्रेडिंग आइडियाज हो हमारे एक क्ष एको वह मेरे इंफेक्ट करते हैं, पाने कब दढ़िए बनने हैं। एक्सपर्स के रडार पर इस वक्त आ रहे हो एक बाजार को देख लेते हैं क्योंकि थोड़ा से सौफ्ट है आज मार्केट और इन फैक्ट आप लेकिन रिकवरी भी आपको दिखरी है इन फैक्ट अब आप निफ्टी पर देखें तो किस साथ सु पचास के पास रिकवर और कोई रिकमेंडेशन आपकी तरफ से भी होगी ट्रेडिंग के लिए आसे सो आइटी सेक्टर डेफिनिटली मुझे अच्छा देख रहा है और जानुवारी मंस में अनिक सीजन आजेगी इसेक्टर मुझे मुझे वीपरूम में काफी बर्स बनता हुआ देख रहा है क्य मुझे को प्रॉब्लेम ने देख रही अपसाइड में काफी बेटर टाइगेट देख रहे है पोटेंशली मुझे लग रहा है 5.30 तक के टाइगेट एक दो महने के अंदर ये स्टॉक में दिख सकते है हाला कि इस काफी बड़ा टाइगेट है वीपरो के हिसाफ से बट ओर के जून में मिल रहा है उपर 120 का टॉप परा के चाप लीजिए इसको और मुस्ट आप यही बुल रहे थे यह देखिए 104 का भाव साथ प्रसेंट उपर शांदार कॉल कॉंग्राचुलेशन्स अब आप देखिए आप बढ़वा देते हैं फिर उमीदे वीवर्स की तो अभ को जो करेक्शन हा उसको एक पुलकुल जाम करके बाई किया तो यह मुझे लगता है तेजी बनी रहेगी वापिस 120 के लेवल निकाला पता ही शाद बहुत जल्दी बहुत जादा चल चुका है इस वज़े से में तो कुछ दिनों का कंसुलेशन देकर और इस टौक अभी भी पोटेंशल है एक आवरेज करने का मौका था जिनके पास उपर है और नीचे के 96-97 पे भी कल ही आ गया था आज खुलते है संतोश ने कौल दिया और 104 पर 108 तक का आज का इंट्रेडी का भी टागट होने ने बताया लेकिन होल्ड वो बात कर रहे हैं कि अगर यह थीम चलती बढ़ता आगे कुछ और कांटर्स जो मिट कैप में भी उपर आया उनमें अब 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 कैपिल जिसे कांटर्स उपर आया प्रूना वाला फिंकॉर्प उपर आया क्या यहां पर कोई अच्छी बेट आपको दिख रहे हैं अक्षे जी ए भी कैपिटल की बात करें तो यहां पर थोड़ा सा एक नेगेटिव प्राइस ट्रेंड है पर कोशिश है कि एक रिवर्सल करें तो रिवर्सल का पॉइंट है 167 तो अभी तक रिवर्सल हो चुका नहीं है तो मैं कहूंगा यह शेर को आप मिस कर दे डे टेडिंग में आपको दो-तिन रुपए का आपसेड मिल सकता है पर डाउन ट्रेंड है तो इसे अवोइड करें और प्रियंक जी दूसरा स्टॉक केन यू रिपीट प्लीज पुनावाला फिनकॉप था वहाँ पर भी आपको अच्छी वाइंग दिख रही है तेजी क्या बढ़ सकती है अभी तो सिर्फ आप पॉना पसंट ही तेज है पिनकॉप यहां से मोर ओफ ट्रेडिंग बेट है शॉट ट्रेडिंग सपोर्ट फॉर थर्टी का है फॉर फॉर्टी तक एक बार उचल सकता है आपका अगर वेरी शॉट ट्रम का नजर यह तो आप यह ट्रेड ले अगर थोड़ा लॉंगर ट्रम की बात है तो बहुत मैसि रेसिस्टेंस है फॉर फॉर फॉर्टी पे चुब चारसो पचास पार करना जरूर यह वहां पे एक बड़ी मोमेंटम रैली मिलेगी तो फिलाल आप ट्रेडिंग के हिसाब से पार्टिसिपेट करिए फॉर फॉर्टी का टार्गेट और स्टॉप लॉस बनेगा इसका फॉ फॉरेस डिसेंबर में FMCG शेर में ना चर्चा की ना बातचीत हुई लेकिन अब एकदम से बदलाव हो रहा है अच्छा बैंक की जहां तक बात है बड़े बैंकों ने दम तो दिखा दिया चोटे बैंकों की बारी है वो दीरी दीरी करकर चलते है आर्बिल बैंक उसमें से से निकल गए क्योंकि पांच-पांच पसंट से जारा की मुमेंट है तो आर्बिल बैंक में अभी भी मुझे लग रहे काफी अपसेट बाकी है शॉट टम के इसाब से देखे है एक दो दिन के इसाब से देखे तो 292 तक का पहला टारगेट है वो रेजिसेंस पी यह काफी वो अगर क्रोस करेगा सो वहां से मुल्टिपल रेजिसेंस को क्रोस करने के बाद यह लग रहे है मुझे तीन सो के पार जाने वाला स्टॉक है तो आर्बिल बैंक इवान सुबह संजीव जी भी बोल रहे थे डीसीव बैंक सो छोटी मुझोली बैंक में काफी मुमेंटम आ अगर तो अगर तीन सो के ओपर वापी से जाए तो यहां से किसी को बाई करना तो तो 720 का स्टॉक्चर काफी एचा है आज के दिन में देखे तो जो अपसाइड आया 5% का वो अपने आप में काफी बैतर है रांडिंग बोटन पेटरन का विकली चार्ट पर फिनिस दे रहा पे मुझे लग रहा है यहां पर एक काफी बैतर रिटरन आ चाकता है एट हंटेड और 20 तक के टागेट बुद्रेज इंडेस्टिस पर आते हो दीख रहे है जैनुवरी मन पर कर रहा है एक बार संतोष मिन आप इसको चेक करेंगे सवर्धना मदरसन के नाम से शेर है मदरसन सुमिवा करता ना पहले यह यह इन इस टॉक्स नहीं है नॉर्मली इस ऑटो सपर की रही में बहुँ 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 पाटिसिपेट नहीं किया लेकिन आपी अच्छा है को ट्रेड लेता है तो उसके स्ट्रक्राइट नाम से नाम है फेडरिल बैंक आपको बता है कि अपने टागेट्स दिये थे दो साल आगे के अभी 15 दिन पहले वहां से टाटा पावर चला वहां से आर्वियल बैंक चला 220 वाला 280 अभी करा है वैसे ही फेडरिल ब पढ़ाने के बहुत ध्यान से देखिएगा जब मैनेजमेंट खुद एक बता रहा है कि मैं ऐसे इंप्रूव्मेंट करना चाहता हूं अपने में एक्सचेंजेंजेश पर फेडरिल बैंक इस हफते दो पसंट चला है बाकी छोटे बैंकों के कंपरसिन में कम चला है क्या र I think ICC, AMC का बाइंग का स्टेक भी की न्यूस थी कल के दिन में, if I am right, definitely मुझे स्टॉक में काफी बैतर अभी लग रहा है कि जो रेजिस्टन्स है अरां 158 तक के, वहां से अगर ये स्टॉक अपसाइड मोमेंटम दिखाया क्योंकि डबल टाइम ये स्टॉक ने रेजिस्ट अपसे काफी बैतर ये प्राइस में भी अगर हम एंटर होना चाहे तो डेफिनिटले सकते है 151 के स्टॉक के साथ ये स्टॉक को हो जाए कि मुझे लग रहा है ये स्टॉक में जब रही आए कि जैसे IT में, MidCap, IT Sector में रही ती वैसे MidCap, Banks में आएगी और येली काफी स्टॉ इसके साथ भाई कर सकते हैं कोई डिप मिलता है करीबन आपको 625-620 की रेंज में तो वहाँ पर इंटरी देखेगा हो सकता है स्टॉक में एक बात चोटा डिप देखने के मिलें वहां से फ्रेश एंटरी के मोगे बनेंगे और स्टॉक जैसे ही ये सस्टें करेगा 660 के उपर तो शाद 800 रुप के जो बहुत देखने को मिलेंगे तो अभी मिलेंगे तो अभी मिलें थोड़ा सा इक रेंज में भी ताइम वाइस करेक्शन दिख सकते हैं लेकिन बाय और डिप्स के जो ट्रेट करते हैं उनके लिए आज स्ट्राटिजी क्या होने चीए अधित है अरोड़ा हमारे खास गेस्ट अधित है अधित है आज तो आपको थोड़ी है स्ट्राटिजी वेनी चाहिए क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग भी दिख रही है कही सारे स्पेसे में कैसे आज स्ट्राटिजी प्याउट कर रहा है तो मेरे साब से एक बेरिश ट्रेड नूट्र तो बेरिश ट्रेड लिए लिएंस और निफ्टी में और अगर बैंक निफ्टी में बात करें तो आइसी सी बैंक में भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है तो मेरे साब से एक बेरिश ट्रेड नूट्र तो बेरिश ट्रेड लिया जा सकता है तो इसमें स्ट्राटिजी यह रहे है कि 1020 का पुट बाय कर सकते है जो 31.35 चल रहे है और 980 का पुट सेल कर सकते है जो 13.50 चल रहे है इसमें मैक्सिम लोग पोटेंशिल है 12.495 और मैक्सिम प्रॉफिट पोटेंशिल है 15.505 तो इसमें नीचे आएगा तो मुनाफ़ा बनेगा फिनो की बात कर रहे है और और ऑप्शन की बात कर रहे है यह एक तो इंडिय मुल हॉजिग ऑफिनो से बाहर निकल लिया तो यह जो एक ट्रेडर सेंट्रिक स्टॉक था ना बहुत जादा इंटेड अब नहीं ना पैसा लगा काम करना पुड़ेगा इवन डेल्टा कॉप निकल रहा है हाँ मार्च से एंफे उस तो समय है अर्बेल बैंक में यहीं ख़बर आ रही है तो यह ऑप्शन वालों क्या होगा इसके इस सारा काम कैश की तरह मुप कर जाएगा क्या आजित्या वेरी गुड मॉनिंग अजय जी आई तो यह फिर तो कोई ऑप्शन ही नहीं है आपका फ्यूटर इन ऑप्शन में काम करने का फिर तो कैश में ही काम करना पड़ेगा तो इसमें एफेक्ट किये आएगा सब्स किसी की बुलिश बेरिश पोजिशन हो जल्दी जल्दी कुछ करेंगे कि रोल ओवर की जगा शॉट तम में फोकस करें बाद में तो कैश में काम करना पड़ेगा ठीक शुक्रिया यह इनोवा क्याप टैब की आपको आपको दिखाई देरी है रेट्स का पर सेटल हो रहे है चारसोचापन के आसपास सेटल हो रहे है दो पसेंट ऊपर तो यह एक है देखिए आईपयो में भी आपको ध्यान देना पड़े है कौन से आईपयों पर आप आप्लिकेशन लेके काम करें कौन से आईपयों आप खुलने पर भी काम करें आपने आर्वीज आगर खुलने पर भी मौका मिलना था एरड़ा में खुलने पर भी मौका मिलना था लेकिन कुछ स्टॉक्स जो फैर्ली एल्यूड आईपयों पर आते हैं और अगर आप ग्रे मार्केशन देख रहे हैं 30-40% जैसे आजाद इंजने शांदर कंपनी लेकिन फुली प्राइस हो गया था आई लिस्टिड हुई कंप्नी जिस पर आपकी लजर रही हो जी अभी आईपयों को देखे तो थोड़ा सा मोंटम थेंडा पड़ा है इस टॉक आईपयों बहुत सारे आई लेकिन लिस्टिंग से अगरे से डिसपॉंड कर रहे हैं लेकिन एक डिसपॉंड लिस्टिंग हो थी जितना एक्सपेक्टेट था उससे कमई भी वह था आईमोक्स इंडिया जो कंपनी काफी अच्छी लगी हो एक नीश प्लेयर है उसमें एंट्री बेगे काफी जाता है रमेबर काफी अच्छे हैं तो इस गिरावाल में इस कमजोड़ी हो थी आईमोक्स इंडिया करना चाह एक स्टॉक डिसक्स करना चाहूंगा मैं जय पतेल से ट्रांस्वर्मर्मर्ज और रेक्टिफाइस टी आर आई एल अभी अभी ब्रेक आउट आया टी आरायल में 6% उपर डेज हाई की तरफ पिछले 6 मेने का चार्क लेकिया यह अपने अर्लियर लेविल्स को वापिस से क् इस पर उसमें तलाश में हैं तरी में अभी हमने एक इंटिव्यु किया था पिछले महीने पिछले हाफ्ते इंटिव्यु के बाद बीस तका सब्सक्राइब लगा था इंगले लिए आटकता घ्या के यह अक्षिय वागवाद जरा इसके चार्ड को देखे यह जो जिस विस्पॉसब्ल है जी यह ट्रांस ट्रांस्फोर्मर रेक्टिफाइर ट्रांस्पोर्टेशन तॉक का नाम दो रहेंगे अजेजी मैं मिस्स कर रहा हूं तो यहां पर ट्रेडिंग नजरिये से बाई कर सकते है 229 का rate है तो आपको 245 तक target बनेंगे जिनके पास positionally है तो अभी भी hold करके चले 200 का strong base है fresh buying कर रहे तो आपका target थोड़ा सीमित रहेगा 245 तक positionally traders के लिए मैं थोड़ा लंबा target बना के चलूँगा 275 तक उनके लिए target दूँगा मैं तो एक बहुत ही strong counter है hold या buy की recommendation रहेगी in fact power ancillary के कुछ दूसरे stocks मी देखें वहाँ पर भी अच्छी तेजी है transformer rectifier के साथ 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 कल पत्रू को देखें वहाँ 8% की तेजी है GE TND ये भी काफी चलता है जब एक साथ move शुरू होती है यहाँ चार सारे चार सन और पोल टाइम transformers आज पावर अंचलरी स्पेस पी अच्छा का सा करंट है पावर थोड़े कम चल रहा है लेकिन पावर अंचलरी में अच्छी मूव है को स्टॉप यहाँ आट करना चाहिए जह जो अच्छे एंट्री लेवल जे रहा हूँ तो यहाँ से मुझे लग रहा है वोल्ट रम पर काफी मोमेंटम था और विकली चार्ट पर हम देखे तो अभी वह जो जब बुलिश केंडल बनी थी अभी एराउंट 6,680 के वहाँ पर जो रेजिशन्स पार था उसके बीतर ही अभी काम कर रहा है तो मुझे लगा एक बार ब्रेकाउट आना चाहिए वापी से उसके बादी फ्रेश एक ले सकते है क्योंकि अभी काफी रेजिशन्स के पास चल रहा है और वापर सुपर ट्रेंड लाइन के वहाँ पर भी रेजिशन्स पर तो किसी को शॉट टम के लिए एक दो परसंट के गें के लिए ट्रेट करन तो ब्रेकाउट ओरडी हमने विजिबल देखा हुआ है और हाँ रट करना परसंट का मंथली रीटरने वट हाला कि शॉट टम में थोड़ा कॉंसलिट हो रहा है तो आज बूड़ा वेट करना चे उसके बाद ही इस टो को बाई करना चे तो बाई करने की सला है तो बाई करक आप अक्षे यहां पर हमने हमारे क्लाइंट्स को चंबल फर्टिलाइजर बाई करने की राई दिये थोड़ा सा डिप मिल रहा है आज बट ओर एक चार्ट स्रॉक्चर देके तो डबल बॉटम का ब्रेकाउट हो चुका है आपको 360 या 365 अगर मिलता है तो बहुत ही अच्छ चल गया यह बहुत जबदस अपनों इससे पर दिखाई दे रहा है एक और स्टॉक चो बहुत दिनों के बाद अपनों दिखा रहा है संतोश इन फैक्ट सौर पर घटा था विछले एक महीने के अंदर वो है आपका रिमिंड और मूंद अठ्रासो जाने के बाद यह वापि करक्टिव के बाद क्या यह सस्टेनिमल दिख रहा है लगता है इसको इसको चेज करना चाहिए या रहने दे जी अजी चार्ट स्ट्रक्टर कापी अच्छा हो रहा है क्योंकि रिस्क्रों काफ़ी फ्यवरोबल दिख रहा है क्रेंड लाम एजिस्टन्स का ब्रिकाउट भी आ रहा है आपके लिए स्टॉप्यों बहुत छोटा है सब्सक्रों के लिए करेंगा एक और स्टॉप्यों की बात बहुत हो रही है उसमें दो बाते एक तरफ तो वाल्यूम ग्रोथ है नहीं आप चार क्वाटर के रिजर्ट दिख लिए कंस्यूमर्स में वाल्यूम ग्रोथ हैं इसपिशली जो गाओ और छोटे शहरों में आपक सारे कंजूमर में और मनेजमेंट खुद अभी बर्मन साब दो मेने पहले मुछ से रात करने आया थे और मैंने उनसे बुछाण का अभी कोई वल्यूम ग्रोथ में है कोई इतना मायूस में देखा सारे बड़े लोग ने लाज चे मेने कॉमेंट्री दी कमजोर कंजोर लेक के डाबर पांसो बचास है संतोश ये टेस्ट कर सकता है वापस नीचे या अब दियर दिरे वेट ना करें कि कब पॉजिटिव खबर आएगी तब लेंगे दियर दिरे अब चेस करना चाहिए वैसे भी बजार का महल डिफेंसिव है तो यहां में खोने के लिए क्या है जी जी मुझे लग रहा है कि अपनसो बच्पन का इमेड रजिस्टन से पांसो पच्पन के उपर निकलता तो पांसो पॉच्टर पांसो असी तक की अपसाइट डेक्न का मिल सकती है यहां पांसो पर निकलता तो फुलाल के लिए पचास पर के लिए को प्ले करना चाहिए तो का सकता है इस्टोप्र पर लिए आपके लिए पांस पर एक्टिस पर इस पर गा आपना पर निकलता तो प्रफ चाहिए तो प्रफ यहां पर यहां पर डेके तो असरफ जो है उसका एक बगधी बड़िया चार्च्टर है काफी टाइम में एक रेंज में सीमित है थोड़ा ब्रोडर चर्ट स्ट्रक्चर की में बात करा हूँ और यह एक काफी स्ट्रॉंग ब्रेकाउट के कदार पर है तो मैं मान के चल रहा हूँ कि आपको जल्दी यह ब्रेकाउट 2560 के उपर जो है यह मिल जाएगा और इसके टर्गेट 2900 तक हो जाएगे तो आप इसे थोड़ा मीडियम टर्म या लॉंग टर्म के साथ होल्ड कर जाएए 3000 प्लस के टर्गेट डिखेंगे ट्रेडिंग के लिए भी मोमेंटम इंटाक्ट है तो SRF मेरी सबसे बेस्ट पिक रहेगी फ्रम दा केमिकल एंफ पर्टिलाइजर स्पेस से SRF आपकी नहसर रहेगी होटेल स्टॉक्स को भी देखते हैं इन फाक्ट अच्छी मूव कामत होटेल या इच होटेल सब में एक अच्छी मूव है और आके आपको जानवरी में बड़ा ट्रिगर है जो युद्धा से निकल कर आ रहे है वहां से उस व्यू के चलते को होटेल स्टॉक आट करना चाहिए तेजी में जो इन फाक्ट लेमिंटरी होटेल होटेल स्टॉक होटेल मुझे काफी अच्छा लग रहा है हम देखे तो और हम रेजिस्टन्स के उपर अपी ट्रेट कर रहा है जो इवन वल्टाइम हाई भी ये स्टॉक अभी वहां पर चल रहा है इखली चाट पर फ्लेग पूल पेटन बन रहा था उसको ब्रेकाउट किया तो शेले टॉटल पर बहुत टाइम से हम देखे तो मुव काफी स्टॉंग पर रहा है जब से चेसो के उपर ये स्टॉक में सस्टिर किया कब से कंटिनुसली अपसाइड दिखा रहा है मुझे लगए शेले टॉटल पर अभी भी व्यू बुलिश का बन रहा है तो शेले टॉटल आपको पसनाता है कि इस पीच आज हमारे मारे मैंजिंग एडिटर निकुंज डालना हिरेंवेट के साथ खास बाक्षीत कर रहें आउटलोग 24 पर आई आपको सीधी ले चलते है फुटान अचाइए हिरेंवेट साब पिसली बार हमारे शोर पर आया थे उनने बड़े इंटिफा करें तो एक साल पहले बोला तो अजमायटों के शेर में इंवेस्ट करें पर टीम में इंवेस्ट करें टाटर मोटर में काफी समय से इंवेस्टेड हैं और जितनी में वरून बेजिजिस की बात पारीफ करो तो उनके अंदा तो उनने एक लंबा चक्का ही मारा है तो आप दें से समझते हैं कि अगले साल के कौन से बड़े आइडियास पिक्स या फिर क्या हुआ हमारे ब्योज को नसीयत देंगे एक पोटफोलियो को कहां पर निवेश करना है चेरें साब पहले तो एक बहुत ही बेतरीन साल गया है दो जार तेईस जिस अच्छा गया है खास करके ब्रॉड मार्केट्स के लिए काफी अच्छा है और मेरे इसाब से दोजार चॉबिस भी अच्छा ही जाना चाहिए बट अगर नियर टर्म की बात करें तो मुझे लगता है कि relative to small and mid caps मुझे लगता है large cap में एक catch up आना बाकी है तो और आपने हो सकती है globally और typically volatility small mid caps में ज्यादा होती है so I think 2-3 साल 4-5 साल के view से तो small mid cap में अभी भी तेजी बरकरार रहेगी लेकिन अगर 2024 में because 23 इतना बड़ा साल रहा है small mid caps के लिए मुझे लग रहा है कि large caps would be a better place to be in in 2024 market में धार्मा है कि भई कहां जाएंगे FIIs हिंजुस्तान में तो कहां सबका माम है कि 23 में उन्हें निवेश बड़ा नहीं करा था cash market में negative return है IPO market में निवेश करा वंगे net net जादा निवेश नहीं करा थाइस के बाद चोईस में by choice and by force they will come back and we could reach a stage where domestic investors खरीद रहें और foreign institution investors और खरीद रहें तो जिसे हम अंगरी जी ने वर्ट बोलते है FOMO होने वाला जो में December में देखा क्या वह और हो सकता है निकुज हो सकता है क्योंकि ultimately देखिए foreign निवेशक तो आएंगे अब last year क्योंकि fed rate बढ़ा रहा था तो generally India dedicated के सिवा जो पैसा होता है वो typically risk assets में नहीं आता है हाला कि risk assets से पैसा निकल के बाहर जाता है बट अब क्योंकि fed ने यू-turn कर दिया है तो मुझे confidence है कि FIA पैसा आएगा 2024 में और एक confidence भी आया है लोगों को कि ये government बरकरार रहेगी तो और अब तो confidence ज्यादा है क्योंकि state elections के बाद broadly probability is very high कि PJP की सरकार फिर से आजाएगी 2024 में और वहाँ fed के rates भी घट रहे हैं तो मुझे मेरे इसाब से FIA का पैसा आना चीए तो जो यहाँ पर बोलते हैं double engine सरकार वैसे double flows आ सकते हैं इंडिया में और इसलिए इसलिए भी एक और वज़ा है कि मैंने आया कि शायद अगर FIA के flows भी आ जाएं तो फिर large cap में तेजी हो सकती है क्योंकि typically they don't invest in small and mid caps they tend to invest in the top 100 companies because that's where the liquidity is तो liquidity वही है तो मुझे लगता है वहाँ पैसा आ सकता है आपको क्या लगता है कि medium small cap stocks में से 15 से 20% पैसा इस समय profit book करेके large cap में shift कर देना चाहिए अगर आपका short to medium term view है तो शायद ये अच्छी strategy हो सकती है कि एक अच्छा run है बट क्यूंकि small mid cap मैं आपको एक आखड़ा देता हूँ जैसे last 10 साल में nifty ने सिर्फ एक बार negative return दिया है 2015 में 2013 से लेके 2023 अगर आप देखें तो 2015 में nifty negative था बाकि हर साल nifty positive रहा mid cap देखें तो last 10 साल में 3 साल negative रहा है और small cap देखें तो last 10 साल में 4 साल negative रहा है 6 साल positive है तो small and mid cap में आपको long term view लेना ही पड़ेगा लेकिन volatility जादा है जबकि large cap में probability की you will lose money is far lower तो इस हिसाब से अगर एक सिफ आप 12 मेने की view ले रहे हो तो it may not be a bad idea to book some profits and move to large caps आप भी वही कर रहे है अपने portfolios में देखें मेरा जो portfolio है वो multi cap है मेरे portfolio में मैं तकरीबन 50-55 टका large cap रखता हूँ और बाकी middle small cap रखता हूँ तो वो mix broadly मैं बनाए रखता हूँ irrespective of market cycle because मैं you know हम portfolio बनाते हैं तीन पांट साथ दस साल के लिए तो हम ज्यादा उसमें tactical shifts नहीं करते है अकसित बोला जाता है शेयर बिज़ार के नदर पैसा बनता है जहां बायर होल करते है अगर बोज मार्केट टाइम करते हैं तो जाता हो timing में मार्क हा जाएंगे प्राइस में मार्क हा जाएंगे आप माल शेयर बेज देते हैं फिर गरता नहीं और उपर चला जाता है शेयर आपके हाँ से निकल जाता है तो आप क्या buy and hold strategy इससे में कौन से शेयरों में adopt कर रहे है देखें निक्यून मुझे लग रहा है कि जो सेक्टर 2003 से 2008 में जो लीडर थे जो domestic cyclical बोलते हैं फिर वो cement हो, real estate हो, capital goods हो, infra हो real estate हो tourism hotels हो I think यह सब सेक्टर में मुझे लग रहा है कि तेजी structural है long term बरकरार रहेगी वहाँ पे मुझे लग रहा है कि पैसा अच्छा बनेगा अगर आप buy and hold करके रखे and generally यह क्योंकि 2010-2011 से लेकर 2020 तक largely जो बोलते हैं high quality franchise, consumer businesses private banks यह सब सेक्टरों ने अच्छा किया तो लोगों को लगता है आगे भी जाकी यही अच्छा करेंगे, बट ऐसा होता नहीं है, leadership change होती है और उसमें adapt करना बहुत important है तो मुझे लग रहा है कि यह जो सेक्टर है वो फिर से एक structural bull move में है और वहाँ पे एक exposure रखना आपके portfolio में यह बहुत ही important एक term यूज होता था 2021 और बाइस में quality at any price air fund managers इस पर बिलीव भी करते थे जी quality ले लो, price की चिंता मत करो क्या वह थीसिज उल्टी पुल्टी हो गई है? इलकुल मतलब कोई भी चीज quality हो मतलब at any price आप लोगे तो आपका return तो बनना मुश्किल है और अगर बहुत ही cyclical या small या mid cap में आपने at any price खरीद लिया तो वहाँ पे तो capital loss की भी शक्यता हो सकती है so I think we have to be very very careful you know quality at any price was the mindset because as जैसे मैंने कहा कि ये companyya बहुत अच्छी की और हमें ये लगा कि ये आंट दस साल का जो trend है वो आगे भी चलेगा बट ऐसे होता गी अकसर market में तो long term investing में लोग की बोलता है कि 10 साल 15 साल के लोग के लेके भूल जागे market इतना turn करता है तो वो long term investing कैसे चलेगी नहीं मतलब cycle भी 8-10 साल की होती है right तो मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप अपने quality share बेच दीजिए बट ये भी नहीं है कि आप को अगर 2 साल, 3 साल, 5 साल में compounding return कमाना हो लेकिन आपने बहुत ही high P.E. पर share ले लिया भले ही वो quality हो तो वो time correction तो आपको देना ही पड़ेगा इच्वल में देकाई शिन पेंट्स में ने देख रहे हैं वोट सारे बैंक में देख रहे हैं तो ये ये जो है वो कोई नई बात नहीं है तो और इंसा बैसे कौन सा share है जो आप 15 साल से जादा से ओन कर रहे हैं और आपको भी भी लगता है the best is yet to come नहीं काफी है मैंने ट्रेंट 15 साल से खरीदा है बजाज फाइनस 13 साल से तो ट्रेंट का पी मल्टिपल अब लोग मुझे बताते हैं एक सो चालिस पचास है बजाज फिनांस का प्राइस टू बुक साथ आठ है अभी साड़े पाँच होगे अच्छा डाइट कर दिया थोड़ा पैसा रेस करा है तो अब इन भी मल्टिपल्स पर वही क्वालिट एट एनी प्राइस वाली बात हो रही है तो कैसे पैसा बनेगा देखे उसमें आपको एक असेस करना पड़ेगा कि जो overall size of the business कितना है और इस industry में opportunity कितनी बड़ी है तो अगर size of the business relative to the opportunity अभी भी काफी छोट अगर size of the business is still small and it can compound at 15, 20, 30 25% for the next few years तो शायद valuation sustain कर जाए यह भी हो सकता है कि ऐसा कुछ नहीं कि यह quality share शायद next 2 साल कोई return ना दे till earnings catch up यह भी हो सकता है तो long term investing में ऐसे कई बार ऐसे साल आते हैं जब आपका कोई पैसा नहीं बनता कि 2024 ऐसा साल हो सकता है for few shares yes हो सकता है ज़्यदे पैसा ना बने कि ना बने तो आप भी कहाँ पर बड़े दाव लगाए है large cap में आपका बड़ा दाव किया है mid cap में आपका बड़ा दाव किया है small cap में आपका बड़ा दाव किया है your specialist है आप तो नाम की बात करेंगे देखिए जैसे मैंने बोला मुझे मुझे cap goods और infra और ये सब सेक्टर अच्छे लग रहे हैं तो large cap में मेरे पास Larson है Hindustan Aeronautics है ABB है Dixon है ये सब basket है मेरे पास mid caps में auto auto ancillaries है mid cap tech है KPIT Tata LXC है Varun Beverages है TVS Motors है large cap में Tata Motors भी है तो small cap में क्या जी आपके पास dynamic है ethos micro cap अगर मिलने मिश्टर size बढ़ा होगा खेर अब लग we have an exposure अभी हमने एक एक दमी small cap less than 10,000 crore market cap में ही invest करेंगे इसा एक फंड शो में किया है तो इसमें पैसा आप कितमा पैसा आप में collect कर रहा है उसमें बहुत चुटा भी तो थाईसो तीनसो करोड ही collect किया है अबने तो यह open to accepting freshmen अबने आपको भी small cap में less than 10,000 crore में अपॉच्वीटी मिल रही 15-20 तका unlisted में करूँगा तो जादा नहीं हमको 300-3,5-3,5 करोड ही raise करना था because when you are investing in very small cap companies तो you know you want to keep the size limited but I think opportunities are there अभी भी है हिर्ण सब सब करे मानना था 5 साल पहले कि PSU's में दम नहीं है और अकसर हमने देखा है कि कोई सेक्टर जब 10 साल के लिए परफॉर्म करता है तो वो एकदम leader बन जाता है तो क्या PSU's भले बैंक्स हो और देखिये मतलब बेस्ट परफॉर्मिंग स्टॉक्स आर आर अल फ्रॉम और लेस्ट आर लॉट अर लॉट अर लॉट अर फ्रॉर्म प्रॉर्म प्रॉर्म हाला की ओफ लेट मुझे लग रहा है कि थोड़ा यूफोरिक हुआ है कि कुछ जहां भी PSU हो 20-30-40-50 का पहुत इस्टॉक बढ़ जाता है 35-50 हो गया बट आई थिक ओवर्राल अज़ थी जो लोगों को लगता था कि नहीं PSU में हम नहीं इंवेस्ट करते I think that needs to be questioned because काफी सारा जो इंफरा में spending है make-in इंडिया में है जो focus है गवर्रमेंट का तो कई ऐसे एरिया में resources है power है renewable है defense है PSU's are big players in this industry and उनकी balance sheet improve हुई है उनका governance इंपरू हुआ है और government भी focus कर रही है कि वहाँ पे ये कंपनिया ठीक से perform करें और value create करें क्योंकि government को भी सबंद में आ गया है कि इतना सारा value unlocking हो सकता है आप हर साल डेड़ लाग दो लाग करोड का equity बेच सकते हो market में और उस पैसे को फिर आप infrastructure या social spending में डाल सकते हो तो वाइ नॉट क्रियेट वैल्यू इन दीस कंपनियस देर लाग करोड की market cap जो थी इनकी साज़ चार लाग करोड की market cap हो गई है पिछले तीन से सार तीन साल के इस प्रकार का multi-bagger creation हुआ है तो आखनी दो सावाल मैं आपसे पुछता हूँ अब अगली सावाल को मैं category wise divide करता हूँ हमारी audience है young audience जो तीस साल से कम के हैं उनको क्या करना चाहिए second category किसे हम कहते है they are in their 40s and they still have 10-15 years of good earning visibility in their life and their careers और एक 65 plus जो जिनके पास earnings नहीं है savings है पर savings की वज़े से ही वो अपनी आने वाली जिन्दगी चलाना चाहते है अब इन 3 categories को क्या advice देंगे देखी जो पहली category है 30 25 25 से 30 जो young crowd है I think उनको तो मैं कहूँगा कि आप systematically invest करिये या वो सिप हो या regular investment हो क्यूंकि जो next 15-20 साल है इंडिया के वो undoubtedly golden years है तो चाहे थोड़ा सा consumption कम करिये और invest save और invest जादा करिये पहले invest करें फिर बाद में spend करें अगसर आप पहले spend करतें फिर बाद में invest करतें so save first and then invest जो compounding है आप जितना जल्दी और जितना जादा invest करोगे अब उतनी पूझी आपकी बढ़ेगी 15-20 साल के पाद तब आप launch करिये तब आप spend करिये लेकिन अभी चालो करें कर दो हुए आप देख रहे हैं इड्टि नौ सवदेश और अब समय हो गया है माक्ट महारतीषे चर्चा का आज की माक्ट महारतीः देव नवेहरा फिर्स ग्लोबिल से जो हमसे बात करने के लिए हमारे साथ जुड रही है दिविना बहुत बहुत शुक्रिया आपका स्वागत है एटीनाउस वदेश पे ये साल का आखरी दिन है दोजार तेए इस एक शांदार साल रहा इन्वेस्टर्स के लिए निविशिकों के लिए जो ठीक से बाजार को अप्रोच करते रहे और आपका सायोग और गाइडिस भी काफी काम आई है हमारे विवर्स के लिए उसके लिए शुक्रिया तो ज़र 24 में जैसे हम कदम रख रहे हैं कि जो पॉर्टफोलियो इंश्टर्स हैं उनको बड़े मोटे मुनाफ़े की आधत लग गई है दोजार चौबिस में मारी अप्रोच क्या वैसे ही होनी चाहिए अग्रेसिव और थोड़ी सी ग्रीडी भी बाजार को लेके सुपीरियर ग्रोथ वगरा वगरा यह आपको और जहां तक और आपको नवर्ष की बढ़ाई एक दिन पहले दो दिन पहले और आपके विवर्स को भी बहुत बहुत शुक्रिया और जहां तक बाजार के सवाल है जी हां 2023 बहुत अच्छा साल राख खासकर small cap, mid cap, indexes और बहुत सारे उसमें जो stocks थे उनके लिए तो वो अगर आप aggressive के हिसाब से वो चीज़ बोल रहे हैं तो वहां पर थोड़ा सा आपको अपसोच समझ कर आगे बढ़ने वाला समय आ गया है अभी तो small cap का definition भी बदलता रहता है कौनसर category small cap है या नहीं कौनसर stock small cap है या नहीं बड़ जहां तक मैं कहूंगी खास कर कि 5000 करोड से कम market gap वाले जो stocks हैं वहां आप सोच समझ कर निवेश करें क्योंकि बहुत सारे निवेशक नए हैं उनको इतिहास शायद मालूम भी नहीं कि उस तरह के stocks कितना तेजी से गिर सकते हैं जब आप उपर होते हैं तब उसकुतने ही गती से उपर जाते हैं लेकिन जब नीचे गिरते हैं तो आपको stop loss का भी समय नहीं मिलता है वहां से निकलने का रास्ता ही नहीं रहता है तो वह सब थोड़ा सोच समझ के चलने की बात है जहां तक जो large cap और आप mainstream जैसे NFT type के index की बात करें तो वहां मुझे खत नहीं नदर आता और उसका कारण यह है कि बहुत समय तक भागतिये बाजारों ने अच्छा नहीं किया था और यह पूरा दशक था 2010 से 20 का जब equity markets ने कुल साड़े आठ से थोड़ा उपर compounding दी जबकि हमारे दिमांग में रहता है कि equity market 15-16% compounding देंगे खास कर कि अगर आप 10 साल जैसा लंबा समय लें लेकिन उससे आजे से ही कुछ ज़्यादा compounding रही fixed deposit से थोड़ा ही बहतर रहा मतलब आप 100 रुपे 2010 में लगाते तो 2020 में आपको 230 रुपे मिलते जबकि fixed deposit में ही आपको 190-200 मिल जाते और जबकि उसके बनस्पत आप जैसे 1980 को देखें तो उस दशक में 100 का 700 हो गया था तो यह जो market ने 10 साल बहुत कम return दिया उसके कारण ही अभी मैं बोल रही हूं कि खतरा कम है क्योंकि market अभी वह 15-16% वाली trend line से नीचे ह जहां तक large caps का सवाल है लेकिन आपको sector का चिनाव सोच समझ कर करना पड़ेगा और जहां तक large caps का सवाल है जो index में सबसे बड़ा weight है banks वहां आपको थोड़ी साफधानी बरतनी पड़ेगी यह हमारे systems हैं उसके signals के हिसाब से मैं बोल रही हूं और जो आपको नजर भी आ र दूसर सवाल इसी बात पर है देविना कल ही RBI ने trends 2023 की रिपोर्ट जारी की overall तो एक बार तो RBI ने कहा कि banking sector की growth NBFC सेक्टर की growth काफी healthy है और asset quality 10 साल के lowest levels पर है लेकिन हलके हाथ से RBI ने NBFC को nudge किया कि आपको अपनी borrowing mix को और improve करना चाहिए सिर्फ banks यूपर आप tilted ना रहे वगरा वगरा तो मेरा दूसरा सवाल यह होगा कि lenders को आप कैसे अप्रोच कर रहे हैं एक हिस्सा lenders का जो की results तो पिछले 4-5 quarters में बड़े improve किये लेकिन भाव private sector banks के वनस्पत अगर हम देखे largest PSU bank से उतने नहीं चले आपको लगता है कि यहां से एक-दू साल इन पर bet बना कि मैडम आपका तो यह तकिया कला मैं कि I am a nervous investor in banks तो banks or lenders में जब तक मुझे बहुत ऐसा नहीं लगे कि बहुत बड़ा आपको आने वाला है मैं तुरा सोच समझ कर ही निवेश करती हूं और अगर आप पिछले 4 साल की बात करें मैं तो एक साल की भी नहीं चार साल की बात क किया है तो आप 2020 में देखें तो निफ्टी बैंक सेक्टर इंडेक्सेज में खाली बैंक ही नेगेटिव में था 2020 में 2021 में मार्केश हैं 20% उपर गई बैंक 11% 2021 में 2022 में आप देखें तो वो एक जैसे मैंने का एक ही साल था जिसमें बाजार से बहुत अच्छा किया बैंक्स ने और वो ही एक साल था जब हम मार्केश वेट या ओवरवेट थे बैंक्स में और 2023 में आप देखें तो फिर वही हाल है कि बैंक निफ्टी कुछ 19% उपर है निफ्टी 20% निफ्टी 25% लगभग इसके आसपास हैं यह सारे इंडिसे तो यह जो लेंडर्स में ग्रोथ हमेशा अच्छी चीज नहीं होती है और आसेट कुवालिटी में जो प्रॉब्लम होती हैं वो बाद में जो समस्यां आती हैं वो आपको थोड़ा बाद में समझ मे क्यां कि ग्रोथ हमारे इस्टिमेट से अधिक है तो बोजे हमेशा हसी आती है कि पैसा देने में तो कोई प्रॉब्लम कभी किसी को हुई नहीं वो तो पैसा वापस लेने में प्रॉब्लम आती है तो यह और जहां तक आपने PSU वर्सिस प्राइवेट सेक्टर की बात की आप यसी उसकी तरफ ही स्क्यूड है और अभी पैसा ही हमको लगता है कि वही पेतर करेंगे कुछ समय तक हम पूरे साल भर की बात तो मैं नहीं करती है क्योंकि हम हर तिमाही पे एक बार फिर से देखते हैं सब चीनों को और फिल्हाल तो ऐसा लगता है दिविने पहले तो बहुत शुक्रिया आप समय दे रहे हैं एटीनों सुदेश को और आपसे बात्षित करके हमेशा अच्छा लगता है और आपकी गाइडेंस बहुत काम की है उस समय भी जिससे बाजार बॉटन पर था आपने का हिमत मतारी है मार्केट के अंदर पैसा लाता है जैसे तीन स्टेट के चुनाव हुए है तो यह पता लागए कि दोजार चौबिस कंदर सेम कौन डूरी उसकती है यह सेम रूरी पीट हो सकती हाली जो भावना है उसका इंपैक्ट मार्केट में काफी हग तक आ अगया या या फिर आना बाकी है जो चुनावों के बाद और तेज हूगा या फिर ये discount हो गया कहते हैं通ar कि मार्केट में तो हरची discount होती है तो ये discount हो गया भी होना बाकी है तेखिस जहां तक ये बात है हम लोग सब कहानिया ढूरते हैं कि इसलिए बाजार उप्र जा रहा है ये नीचे जा रहा है, बाजार का अपना लॉजिक होता है और जहां तक ये राजमीति का सवाल है, अब 20 साल होने जा रहे हैं उस बात को 2024 में बाजार को पड़ा एक तरह से धक्का लगा था कि NDA चली गई और कॉंगरेस वाली ये उपिये आ गई, वो भी कूल पहुमत से नहीं और पहले दिन बाजार बहुत सोरों से गिरा और कुछी हफ्तों में वो सब भूल गया है, तो आप राजमितिक अटकलवाजी करने का फाइदा नहीं है, नहीं वो मेरा शेत्र है या में जीसकी है, तो वो आपको बाजार अर तो इसलिए उन चीजों का उतना महत्व नहीं रहता, जो फंडामेंटल्स हैं, बाजार के, कंपनियों के, अर्थ व्यवस्था के, उस पर ध्यान रखिए और जहां तक कौशन का सवाल है, जैसा मैंने कहा कि आपको सामधार बहने की दरूरत है, जो बहुत स्मॉल कैप्स मे अभी लार्ज कैप्स में मैं यह नहीं कह रही हूँ कि अभी कोई क्रैश का खत्रा है, ऐसा कोई सिगनल नहीं है, और जब क्रैश का खत्रा ना हो, तो निवेशित रहना ही पहतर है, जो भी आपका एक्विटी आलोकेशन है, मैं यह नहीं कहती कि आप 100% एक्विटी में बहुत जादा ध्यान नहीं लगाईए, क्योंकि उसका कोई साइदा नहीं है, वहाँ आप एक बास्केट खरीद नहीं सकते हैं, आपको मालूम नहीं कितना अलॉट्मेंट लगेगा और मिलेगा और आपका दिमाग उधर लगा रहता है, पैसा उधर लगा रहता है, वह बहु बहुत एक कंसंसिस सा वीव इस वक बनता जा रहा है, कि लाच कैप की तरफ ध्यान होना चाहिए, तो इस वक तो हमारे आप आप एडवाई, व्यूवर्स को क्या आडवाईज करेंगी, कितना परसेंट पोटफोलियो लाच कैप में होना चाहिए, कितना स्मॉल कैप से बु असपास होगा, पना नहीं तो सोला होगा, इसके आसपास होगा, और जो लार्ज कैप होगा करीब 50 प्रतिशत के करीब, और बाकी मेट कैप मतलब 5000 से लेके 25,000 करोड तक उस कैटेगरी में होगा, जैसा कि मैंने का अभी वो मार्केट कैप कैटेगरी बदलती रहती है, तो एक हमारा जो सिस्टम है, वो बॉटम-वप सिस्टम है, तो वो सारे जो 700-800 स्टॉक हैं, जो एक हजार करोड मार्केट कैप के ऊपर हैं, वो पूरे को रैंक करता है और उसमें से हम लोग चूते हैं, जैसे कि मैं भी पिछले साल का देख रही थी, तो अगर आप IT का इंडे देखें, तो वो मुश्किल से बाजार के आसपास परफॉर्मेंस रहा है, NSE 500 के, लेकिन हमारा जो टॉप परफॉर्मिंग स्टॉक है, वो एक Big Cap IT स्टॉक है, तो वो भी होता है, तो हर चीज सेक्टर कॉल नहीं होती, पिछले कुछ सालों में, कुछ साल ऐसे थे जहां हमारे टॉप 5 में ITC था, या रेमेंट था, वो सेक्टर कॉल नहीं थे, बाकी के जो अमारे टॉप 5 है, वो आप कह सकते हैं, कि उन सेक्टर पे भी हमारा पॉजिटिव रहा है, जैसे इंडस्ट्रियल कैपिटल गोड्स है, आटो आटो कॉंपोनेंट्स है, या फार्मा है, तो व इसमें से बहुत सारे स्टॉप एक तरह से शूननमे मिलीन हो जाते हैं, कुछ सालों में, यह चीज़ भी लोगों को समझनी चाहिए, कि आप देखें, कितनी कंपनिया लिस्ट होती थी, BSE में और आज की डेट में खाली 4000 कंपनिया हैं, जो ट्रेड होती है, तो बहुत सारे जब IPO का भूम आता है, तो बहुत सारी ऐसी कंपनिया लिस्ट हो जाती है, जो कुछ सालों बाद नजर ही नहीं आती है, तरह ने मुझे दिविना एक बात बूली है, कुछ दिन पहले वाचीट के दोरान फंड मेनेजर हैं, उनको एकसाइट करना बहुत मुश्किल है, क्लि कॉल्स वो बुल माकिट के पीक में होती है, कुछ ऐसी कंपनियां जो पैसा रेस करने काबिल ही नहीं है, वो बड़ा-बड़ा पैसा रेस करके चले जाती है, आई-पीओ के गार्ब में, तो केरफूल डेना चीए इन्वेस्टर्स को, मैं जानना चाहूँगा कि आपका जो पूटफूलियो है, जो में पूटफूलियो है, वहाँ पे वैलुएशन में पिछले एक साल में क्या बदलावाया है, और उसके कंपारिजन में क्या अर्निंग्स ग्रूथ की विजविल्टी भी आपको अच्छी हेल्थी दिख रही है, देखें, पूरा एग्रिगेट मार इसलिए कंपनी ये सब चीज से काफी स्की हो जाता है, तो इसलिए कंपनी ये बहुत से बहुत सेक्टर लेवल पर ही आपको देखने की जरूरत होती है, जहां तक मार्केट पी का सवाल है, तो बहुत कम पर तो नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल जो अगर इसा भी नहीं है, तो पीच में ही है अभी और कई कंपनीयों का तो आप प्रॉफिट वगरा देखें, तो मार्जन देखें, तो उसमें क्रूड का भी जैसे उसका चेतिर का क्या भाव है, इसका भी बहुत असर रहता है, जो चीजे मुझे थोड़ा चिंतित करती हैं शेप रिकवरी, मतलब की जो लक्जरी गुड्स हैं, चाहे वो लक्जरी घर है, या कार है, वो सब बिक रहे हैं, लेकिन अभी भी आपको देखें, तो एंटरी लेवल कार, जो सस्ती कार हैं, या टू वीलर्स हैं, वो नहीं बिक रहे हैं, मुझे तो कुछ हद तक हसी भी जाए थी, कि अभी किसी मतलब बाकी चीज़ने तो उसमें काफी चिद्जित करने वाली थी, वो एक किसी जर्नलिस्ट ने, जाकर छोटे शेहरों में दुकानदारों से बात की, उन्होंने का कि अभी तक भी हम लोग COVID से पहले वाले लेवल पर नहीं आपाए हैं, और हर ची यह अभी भी चीज़ें उतनी अच्छी नहीं हैं, और जहां तक खादे पधार्तों को आप देखें, तो वहां भी अभी इंफलेशन काफी ज्यादा है, जिसका मतलब कि अभी भी कंजम्शन के लिए लोगों के पास पैसा कम बचता है, तो आप FMCG में देखिए, तो वहां टानिग से जादा जहां आप खरीद रहें हैं, वहां पर आपको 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 सेक्रस के विए बात करता हैं कि 2000-24 में यह जो ग्लोबल सेक्रस हैं, इस चाहाँ आई-ट हो, मेटल हो, यह कैसे परफॉर्म कर सकते हैं, क्या आई-ट के लिए आप आप जैनुरी सेंड से फिर से अर्निंग्स भी शुरो जाएगा अगर आप अक्संचो की अर्निंग्स देखें उन्होंने पूरे साल की जो गाइडन्स ही वो तो म्यूटिद नहीं दी तो ओवराल इंडिन आईटी कैसा दोजार चॉबिस परफॉर्म कर सकते हैं दूसरे सेक्टर मेटल रहेगा द काफी हद तक मैं कहूं तो वहां पर एक साल का प्रेडिक्शन करना शायद सम्राव ही नहीं होता है क्यूंकि उसमें ग्लोबल भाव बहुत सारी चीजों से उन पर असार आता है और हम जो भी ग्लोबल भाव है उसी से गाइड होते हैं हमारे पास कोई और यह नहीं होता क्य क्योंकि यह तो जो थोड़ा बहुत slowdown आया यॉरॉप में ज्यादा आया अमेरिका में तो अधिक आया ही नहीं उस सब के कारण जैसा कि मैंने आपके चैनल पर भी पहले कहा होगा कि होता यह है कि जो दील आपको इस तिमाही में मिलनी है उको एक तिमाही या दो तिमाही आग प्लस रूपी डेप्रिशेट होता है तो थोड़ा उसका भी फाइदा आता है तो यह सेक्टर ऐसा नहीं था जिसमें कभी भी ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल यह नीचे ही किरता चला जाएगा जहां तक बिजनस का सवाल है यह तो यह तो काफी प्रेडिक्टेबल सेक्टर है अगर आप सारे सेक्टर्स को देखें जबकि मैटर्स उतना ही अन्प्रेडिक्टेबल है तो यह तो इसमें रिकवरी कभी न कभी तो आनी ही थी और वो अब आपको धीरे-दीरे शायर गाइटर्स बेटर आने लगे और जैसा कि मैने पहले भी कहा है कि पिछले साल आप देखें 2022 में देखें तो शुरू में यह था कि टेक्नोलोजी की इतनी डेमांड होगी कि लोग ही नहीं मिलेंगे और तनफ़ाएं इतनी बढ़ जाएंगी कि मार्जन बिलकुल कम हो जाएंगे और एक साल बाद यह हो गया कि जैसे डेमांड ही गायब हो गई तो टेमांड जो दुनिया में उनको टेक्नोलोजी की तरफ ही बढ़ना है वो टेक्नोलोजी कौन सी इस्तिमाल हो रही है कैसे इस्तिमाल हो रही है वो सब बदलता जाएगा और हो सकता उतने लोग में ही चाहिए हो आई-टी कमपनीज को वो अलग चीज़ है पर उनकी डिमांड की आई-टॉक आई है और उन्हें भी यही कहा है कि बहुत सरे हुमन्स रहे हो रिडंडेंड होने वाले क्योंकि AI बहुत सारा काम कर देगा आगे चलके जो अपने बात कहीं कि हम सब को कुछ ने कुछ पैशन या कुछ डूनना पड़ेगा वरना दिमाग खाली दिमाग शेता करेंगी हमारे व्यूस के लिए टॉप दो किताबें तो मैं कहूंगी बाजार में नमबर समझ ले उसके बाद सबसे ज़्यादा अपना दिमाग और अपनी थिंकिंग में क्या प्रॉब्लम है वो समझना ज़रूरी है तो दो किताबें डैनियल कनमान की मेरी और टाइम कि आप आज आपकी रास्ते में ट्राफिक में किसी से लड़ाई हो गई तो आज आप चाहे जज हो चाहे फाइनाशन आइनडिस्ट हो आपकी थिंकिंग बदल जाएगी और वही डेटा पे आप पलग अपना निर्णाय देंगे ये दोनो किताबें और इस तरह की और भी कि अपनी स्टॉक अच्छा कर रहा होता है तो उसके बारे में सभी कुछ अच्छा लगता है और जब वह स्टॉक अच्छा नहीं कर रहा होता तो वही चीजे खराब लगने लगते हैं तो यह अगर आप दो तीन किताबें बुरने तो यह जरूर मैं कहूंगी सब पढ़िये और अगर बजार से हीतर आप बात करें तो एक दीन वाटल करके किताब है अतुल गमांडे की वो सबको पढ़नी चाहिए क्योंकि वो कुछ ऐसे प्रश्ण है जो हम सभी की जिन्दगी में आएंगे शुक्रिया बहुती मज़ेदार बाचीत के लिए और एक और साल आपसे बाचीत करते हैं गुज़ा ने साल में और नहीं बाचीते हैं खुब सारी नहीं गाइडन्स और बढ़ार की बारिकिया हम जाई रखेंगे आपके साथ चले बिल्कुल शुक्रिया दिवीना आज समय देने के लिए और हमसे इतनी सारी इंसाइटफुल बात करने के लिए लेकिन इटीनाव सुदेश सभी देशवासियों को बढ़ते भारत के साथ आगी बढ़ने में जैसे मदद कर रहा है इसके लिए हमने सुन्दरा म्यूचल फंड के साथ निवेश डे भी लांच किया है ये मुहिम देश के सभी लोगों को अनुशास्व तरीके से लगातार अपने पुस्नल फिनांस पूट फुल्यों को बनाने में मदद करेगी इटिना सुदेश और संदरा म्यूचल के साथ जुरिये और सीके की कैसे म्यूचल फंड में साइपी करके अपने वित्य भविश्य को आप मस्पूट कर सकते हैं हर महीने की पांच तारीक को निवेश डे इटिना सुदेश पर जबीगे इसे के साथ शो को यहीं वाइंड अप करते हैं लेकिन लगातार मांकेट्स पर नज़र बनी हुए है आप बन रहे हैं जिना सुदेश के साथ विशिंग और आपी वह सबही हाथी की जोगिया मैं हूँ कुछ मैं हूँ कर्सारी है झाल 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 लगता 5 दियों की तेजी के बाद बजार में हलकी मुनाफ़ हसोली निफटी करिब 40 सां गिर करें 2175 सब पास है बैंक निफटी करिब 100 तूटा नए साल वे जारी रहेगा बाजार का जोश एटीनाव और एटीनाव सुदेश की मेनेजरिन एडिटर निकोश चालमे के साथ खास पाचित में हेरें वेड़ी ने कहा एफ़ाइस की खरिदारी बढ़ने से लार्ज कैप में दिखे की टीजी बाजाज फानेंस 15 साल और 13 साल से कर रहे होई टाटा मोटरस में तेजी की है ट्रेक 6 परसंट की तेजी के साथ रिकॉर्ड उचाई पर पहुंचा शेयर इंट्राडे में पहली बार 800 रपे के पार निकला क्रूड में नर्मे के बावजूद आल माकेटिंग कामपनिस के शेयर पर आज मनाफ़ा वसुली आईयोसी एचपीसील और बीपीसील के अंदर आज 2 से 4 परसंट तक की गिरावट है कमजोर बाजार में भी चीनी शेरों में दिखरी है मिठास करीब 3 परसंट की तेज़ी के साथ बलरामपूर चीनी वाइदा के टॉप की नर्स में शामिल है धामपूर संभावली उत्तम डालमिया में 2 से 5 परसंट तक की तेज़ी सरकारी बैंकों में मनाफ़ा वसूली है SBI और बैंक का परोदा करीब 2 परसंट लीचे है केंडरा बैंक इंडियन बैंक पर भी दबाव है डैम कैपिटल की बुलिश रिपोर्ट के बाद वीनेस पाइप में 5 परसंट तक की तेज़ी डैम कैपिटल ने खरिदारी की राए के साथ कवरे शुरू किया 1810 टार्गेट रखा और इनोगा कैप्टेक की सुस लिस्टिंग हुई 2 परसंट प्रिजिम पर 4.500 रुपे पर लिस्ट हुआ नए सिरीज की शुवात हो चुकी है बहुती शांदर सिरीज के साथ हमने इस मंत को भी एंड कर रहे हैं और साथी साथ तब बहुती शांदर रिटर्ण आपको नवंबर और डिसेंबर दुनों ही कांट्राट्स ने दिये है जैन सिरीज अमूमन डाटा ये कहता है कि थोड़ी वोलिटाइल रहती है और दस में से 6-7 बार का करीम नुकसान भी दिखा है ये हो सकता है हलकी प्रॉफिट बुकिंग की वज़े से या फिर ये हो भी सकता है कि हो सकता है कि यहां पर थोड़ा ठहराविया कंसलिडेशन हो जाए क्योंकि बैक टो बैक दो एक्स पारीस काफी शानदा रही और दिसम्बर वाली सीरीस तो काफी ही शानदाद थी क्या हमने कल भी अपने महँआनों को जोड़ा था और उसमें उन दोरों से हमने ट्रेड पता किये थे सोनी पतना एक थी साती शिलपा रहा हो तो उन दोरों से हमने कुछ एक सौदे पता किये थे आज भी पता करेंगे हम कोशिश करें कि जैन सिरीज के बहतर ट्रेड आपको बताया जाए जो कल बताये गए सौदे थे उन्होंने अब 24 घंटे कंदर ही अपना असर दिखाना शुरू कर दिया इसलिए और रिपूर्ट कार्ड के जरी हम आपको सारे शियर दिखाते हैं जो कल सोनी से और शिलपा से डिसकस हुए थे फिर आज चंदन तापड़िया से कुछ और शियर डिसकस करेंगे आपका अगला साल अगली सिरीज बहतर हो जाए इसी उम्मीद के साथ और इसी ख्वाइश के साथ पहले रिपूर्ट कार्ड आपको दिखाते हैं तो सोनी पतनाय के स्टॉक साब चेक कीजिए उन्होंने टाटा मोटरस पर कॉंफिदेंस दिलवाया छे परसंट चला क्या है शांदार कॉल मैं बोलूगा है वन अफ़ फाइनेस्ट कॉल निकल दी टाटा मोटरस वरा चला हुआ शेर था इंस्पाइट ऑफ दिस उसके उसके ट्रेंड को बहुत अच्छा पकड़ते हैं और तिल लास तक जहां तक जा सकता है ना वहां तक के शेर इनको बहुत अच्छे आते हैं पकड़ने इनका फाइदा उठाई इनके जो दूसरा शेर था वह एनमडी सी था डेड़ परसंट का गेन हुआ होगा हीरो मोटर क कितीनों हीट कॉल रही और टाटा मोटर्स तो गजब का था उनका और मैं उनको हैट्स अफ करूँगा और उनने इस तरह का शेयर्स हमारे सामने रखा और इतना कॉन्फिडेस रखा आते हैं शिल्पर राउट के बैलेंशीट पर यानि कि उनके रिपोर्ट कार्ड पर एलन इस परसंट का गेन आया नमीन फ्लोरिन की कॉल आपको दी गई थी 110 रुपे के आसपास की 10 परसंट का गेन वहां से भी आया तो क्या फ्यूचर और क्या ऑप्शन्स क्या बहत्रें इस 1223 के अंदर रहा और हम अपने नमानों का भी ठैंक्यू करेंगे कि वह बहुत ही अच् हम तो अपनी बाती नहीं रखते हैं हम तो सिर्फ पूछते हैं महमानों से कि ये करें के नहीं करें और उसमों भी आपका हित चुपा होता है और अगर महमान कहले ते कर लो तो रिपोर्ट काड ऐसे बनते हर रोज दिखाते हैं बिना नागा दो हो जा चार हो आपके सामने ह कोई बोले ना कि क्या है तो हमने बोले कि भी हाथ कंगन को आर्सी कि आप पढ़े लिखे को फार्सी कि आज़रा चेक करके देख ले पता लग जाएगा और सारे शोस तो यूटीब पर पढ़े ही है अगर हम कहीं भी गलत है हमारे स्नैपशॉर्ट्स खैंच के हमें आप भेज दीजिए ताकि हमें तो पता लगे कहीं हम गलत हो तो ठीक तो इतना confidence के साथ हमें अपनी बात अपने रखना चाहेंगे खैर आज के ममान भी बहुत धाकड़ा है उनका नाम है चंदन तापडिया मोतिलाल उस्वाल के और उनसे जरा करते हैं बाचीत चंदन सर बहुत बहु है इस शो के कि जब आप इस शो में आते हैं जो शेर आप देते हैं वो काफी बहतरी इंटिकस चलता है में को याद है आपका गेल सर में को गेल अच्छे से याद है आपने जबरदस confidence दिखाया 154 आपने पहले target दिया था उसमें फिर आपने ये भी कहा कि 160 भी होएगा लेकिन second round का confidence हमारा चंदन जी ने generate करवाया था इसलिए आप ना मेहमानों को उनके share से पहचानों उनके नाम से नहीं उनके share से पहचानों में को तो याद है आज भी गेल के share के बारे में जिकर हुआ था ऐसे कुछ और बहतरी share हम चंदन जी से आज भी पता करेंगे जो कि जैन सिरीज और नया साल दोनों को बहतर करेगा चुछ नसर पहले एक बार निफ्टी और बैंक निफ्टी पे अपना व्यूपाइंट दे दीजिए इस सिरीज के अंदर हमने काफी अच्छे return कमाए जैन सिरीज किस तरह के return दे सकती है जिनके पास long की positions हैं वो क्या करें और आप इस जों के बारे में जिकर कर रहे थे और मैं भी आपका अबार व्यक्त करता हूं क्योंकि हमें भी इस जों में आने से पहले सोचना पड़ता है क्योंकि हम दस बारा इस टोक्स आप पूछ लेते हूं और इसमें इतना open interest वाइस में short covering हुई है और उसके बाद में काफ जलागता है और बाजार में और ट्रेडिंग में पैसा बनाने का यह की तरीका है conviction तो connect और conviction में हमेसा मानता हूं बाजार में पैसा बनाने की तर्की में connect तो आप अपने चैनल के माजिम से लोगों को दे देते हैं और conviction है वो हम pass कर देते हैं तो I think इस program और इस show का जो मुख बिल्कुल अब हम निफ्टी की बात करें सर्थ देखें निफ्टी में बहुत में सचंदर सर्थ थैंक्यू वेरी मच इस होसला अफजाई के लिए सर्थ थैंक्यू वेरी मच बिल्कुल निफ्टी पर positive view है लगातार यहां पे high top, side bottom, formations weekly chart में इंटेक्ट है इस week में चेंज नहीं होता आपको बाजार में चेंज में होना है बंदी आपके दिमाग में हो सकती बट मार्केट में तो फिलाल नहीं है जब तक एहम लेवल नहीं तो निफ्टी में खरेदारी की सला 21-550 का सपोर्ट रहेगा उपर में हमारा मानने 22,100 तक के टागिट बनेगे बहुत इशा अंदर और आपने जो एक बात बोली नहीं सर कि मंदी आपके दिमाग में हो सकते हैं टर्मिनल्स पे नहीं हैं मार्केट में तो नहीं है यही चीज है सर आज सुबह भी हम भी यही बात रख रहे थे जहम डेरिवेटिव का अनलिसिस कर रहे थे कि कई बार ना धर्म संकट सा हो जाता है डाटा कुछ और कहता है आपका मन कुछ और कह रहा होता है तो आप अपने मन डाटा को थोड़ा संभालिए और थोड़ा देखिए कई बार ऐसी चीज़े होती हैं जो वन जिन अवाइल होती हैं आपको कभी कभार देखते हैं कुछ-कुछ वैसा ह सेशन इस बार हमको देखने को मिल रहा है कि अतावरत और तेजी के बाद अभी भी कोई थकावट कोई फटीक मार्किट केंदा नहीं दिख रहे हैं आप नए लेवल्स दे रहे हैं हमको और तालीज़ार आठ सो तक आ सकता है टार्गेट मैंग निफ्टी का को बड़ी बार द डिप मिले ही नहीं और माके डिप के नाम पर ही चलता जाया आगे तो आप चंदन सर की रिकमेंडेशन को जुरूर मानिएगा और अगर आपके पास है तो ट्रेलिंग स्टाप्रस लोगा के इंजॉय किज़े इस राइड को जल्दी जल्दी निकना निकले बड़े पैसे का मौका मिलता है और डेरिवेटिस में तो एक चीज़ कही जाती है जब ट्रेड आपके ग्रिप में आ जाये ना फिर उसका पूरा फादा उठाना चाहिए आगे बड़े शेयर्स के तरफ और पहले ताजा खरिदाने वाले शेयर्स आपके स्क्रीन पर लेके आते हैं फिर उस अमला कोई खराब नहीं था बहुत ही शांदार था अशोक लेलेंड उसमें से एक शेयर है आज साधे तीन परस्टन चल चुका अलड़ी दूसरा शेयर है बलरामपूर चीनी इकलौता वाइदा का शेयर है शूगर सेक्टर का और इनका तो ख्या डीना ही चेंज हो गया बल अब बलरामपूर चीनी की बात करती है थोड़ा डाइस से काउंटर है अब देखोगे इस महीने के पहले तीन वीक तो बड़े सेलिंग देखने को मिली और उसके बाद में इस वीक में थोड़ी रिकावरी है तो रिकावरी प्ले कर सकते हैं बट स्टोबलोस रखिए उनली बाउस का ट्रेड करेंगे हम 406 के आसपास के सपोर्ट रहेंगे उपर में 424 तक के स्विंग के लिए तो देनों में से आप कासो के लिए ज़्यादा इश्ट होंगे बट बलरामपूर चीनी उनली बाउस बेक या शोट करेंग प्ले के लिए ट्रेड रहे है ठीक है पॉइंट है बलरामपूर चीनी का बलरामपूर चीनी थोड़ा डाइसी है अगर आपका ऐसा लग रहा कि हमारा कन्विक्शन लेवल होना चाहिए जिस पर हाई हम उसी में काम करेंगे तो फिर बलरामपूर चीनी आपका लिए वह शेयर नहीं है दूसरा पॉइंट चुनना चाहते हैं और अपकी हैवी है तो फिर आप अशोक लिलिन को ही चुनाव कीजिए हमने लेवल्स आपको दोनों दे दिये लेकिन सरके बोलने के तरीके से और उनके कन्विक्शन से ही आपको आइडिया लग रहा होगा हो किस तरफ इशारा कर रहे है अशोक लिलिन पर इस बार रोल ओवर अच्छा नहीं गया लेकिन अगली सिरीज के चर्निंग के तहट एफमसीजी और कंजमिशन के शेर काफी अच्छे चल सकते हैं उन्होंने फॉस्ट यह अपना असर दिखाना शुरू कर दिया टाटा कंजीमर्स गोदरिज इंडस्ट्रीज यह कुछ शेक शेर काफी अच्छे चले चंदर सर एक बार HUL और सिमेंस दोनों को चेक करना इन दोनों में शॉर्ट कवरिंगे सिमेंस खरिदार की सना रखे के ठीक है तो सिमेंस भी हम सेकंड थोड़ बसे कंडिशन लगे है तो इसको कन्विक्शन से भी गिराते हैं और अगर आपके ट्रेडिंग लिस्ट थोड़ी भरी होई है या स्विंग लिस्ट आपकी भरी होई है तो इसको भी गिरा दीजिए वहां से भी लेकिन HUL के साथ चल लेकिन जो सीधा सीधा पास हुए शेयर्स हैं वह है HUL और दूसरा है अशोक लिलेड दोनों बड़े शेयर हैं देखे अगर FI जबी आएगा मार्केट में हाना अगर माननो और आता है इलेक्शन से पहले थोड़ी और बाइंग आती है उनकी तो बड़े शेयर में जाएग बड़े शेयर में HUL की आउट पर्फॉर्मस भी हुई नहीं है अशोक लिलेड की आउट पर्फॉर्मस हुई नहीं है आपको मैं एक छोटा सा एक्जम्पल होता है उकल टाटा मोटर्स 6% चला वो कमर्शल का और प्लस पिसेंजर का कॉम्बो है और अशोक लिलेड तो प्य देख के बाद लोटेंगे तो कुछ मंदी वाले शेयर पर चर्चा करेंगे जहां पर आज थोड़ी दवाव है और साथी चंदल जी के आपको ट्रेडिंग कॉल्स भी चलबाद करेंगे कि आजिए करेंगे झाल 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 कॉंट्रेक्ट, जो इन टाटा मोट है, जी बीन, उलेक्टा और अशुक लेलेंड को मिलेगा, तो इस बड़ा गेंचेंग रहेगा, इन कंप्री उसको आगे जाता है, तो बिलकुल उलेक्टा मुझे लगता है, दो जार चोविस में बिलकुल पोटेंशल है, दो जार रुप चलना शुरू है, और इसे बाते हैं, जी टेस्ना का इंगा में रिश आता है, तो ताफी बेनेफिक्ट सोना को मिस्टार दे लिए लगनी को भी होगा, तो इसे दो स्टाफ आपर देख सकते हैं, और तीस है, एमारफ है, जो अल्मूस्ट एक लागती से जार के लेवर चू हो गया, एलिक्ट्रा ग्रीन टेक हो गया, सोना बेल डबलू, यह कुछ स्टॉक्स हैं, जो आटो सिक्टर में पसंदीदा हैं, दोहजार चोवीज के लिहां से, लेकिए चलिए को और चर्चा की शिरुवात करेंगी, मन इंडिस्ट्रीज का मिनेजमेंट हमारे साथ जुड जाएगा, कमपनी लाइड डाइमेटर पाइपस की लीडिंग मेनुफेक्ट्रिण कमपनी है, जिसका ओलोल गैस, हाइडिडरोकारवन और सिट्रिबिशन में इस्तेमाल होता है, हाले इमी कमपनी नी हाइड़ोजन टास्मोर्टेशन के लिए पाइप की सफर्ण टेस्टिं पर सर कंपनी ने सक्सेस्फुल टेस्टिंग का एलान किया है सेफ हाइड्रोजन ट्रास्पोर्टेशन वाले पाइप्स की लिए तो इसके क्या माइन है कितनी अहमियत रखता है और इसे कंपनी की आय में कितना इजाफा होगा अगर हम आगले दो तीस दो से तीन साल की बात त तो रेविन्यू पोटेशल कितना है नमस्कार जी और धन्यवाद आपको मौका देने के लिए हमारे शेयरोडर तक मेसेज पहुचाने के लिए ये करीब-करीब हमारे को एक साल डेट साल से हैड्रोडन पे काफी रिसर्च कर वह थे और काफी दिनों तक रिसर्च करने काफी बाहरवली एजन्टियों पर साथ में रहें के बावजूर और सक्सेस्फुल अमने टेस्ट की एक पांचे मिने से फिर इसको बाहर भी जुआ है रिसर्च सेंटर में यूरोप में बाहर की यूरोप सेंटर में भी हमारे को अपरूल दे दी है तो आल टेस्ट है डन व पर गिरिन एनर्जी में अभी हाइड्रोजन वगरा सब आ रहे है तो यह हमने भविश के लिए त्यारी किये जिसका मार्केट दुनिया में बहुत बड़ा है अभी तक तो यह अब यह शुरू आती हुई है तो आने वाले वक्त में हमारे पास वर्द बच जाएगा जैसी ह हमारे पास टेंडर आना शुरू हो जाएंगे हम पाइप बना के दे सकते हैं उसकी त्यारी यह है तो अभी अपरोर हमारे पास कली आया यूरोप से एकॉडिंगली इसलिए हमने नहीं किया आई है ठीक है बढ़ी असर रमी जी बताए कि कोई और प्रोजेक्ट लांच आप करने वाले हैं कुछ त्यारिया चल रही है उसकी कोई जानकारी शेयर करना चाहेंगे हां सर देखी यह हमारा है प्रोजेक्ट जो यह शुरू हो जाएगा है हो इसमें केपिस्टी अप्ग्रेडेशन आप प्रोजेक्ट वगरा वगरा यह रेगलर बिजिस चलता रहेगा इस साल हमारी ग्रोथ करी 45 परसेंट रहेगी टाप लाइन में बाटर नाइन में वी फ्यूचर में हमारे पास आडर बुक भी अच्छी हमारे पास और हमारी इस्थतिय अभी है कि काफी आडर पाइप्लेंड में भी हमारे पास 15,000 क्रोड की बिड़ा हमारी है और रिगारिंग दूसरी कोई कंपनी में हमें जो काम शुरू किया अभी वो इस्टेनलेस स्टील सीमलेस पाइप का काम किया है जिसके हमें लांग्टरम जो एक्विटमेंट है प्रम जापान और जर्मनी जापान और यूरो वो हमें करीब 6-8 मिने 12 मिने पले करी आडर दे दिये तो अगले 3-4 मिने में डिलिवरी हो जाए तो आने वाले वाले वक्त में अगले 3 कौटर मे हमें उम्में दे कि वो क्रॉडक्शनी वाजार में आना शूर हो जाएगा दूसरा हमारा ERW में जो प्रजेक्ट था वो चालू हो गया है तीन-चाल मिने हो गया है अब भी आडिट हुआ है हमारा API का थोड़ दिन पे लई और API आडिट हमारा अपूर हो गया है और हमारे प से क्या प्रोडूसन्स लेकर आप चल रहे हैं और एफ़ट्वंडी फाइफ के लिए तो क्या आकड़े आप शेयर करना चाहेंगे वेके सब गाइडेंस तो हम दे चुके हैं उस गाइडेंस पर भी कायम है ज्यादा भी हो सकता है गाइडेंस हमारा कुछ गुंतिस सो यह त हो का था तो उस गाइडेंस पर हम कायम है अगले साल हमारा या डबली भी चालू हो गया अभी एपी आई जो सिटी गेस में गवर्डमें ने कापी भी बूश्टर दिया है कल भी पेपर में जो गवा ठादा जार क्रोकन है इंवेस्ट्मेंट सिटी गेस में आ रहे हैं तो स एसे का भी साड़े 500 प्रोकन है हमारा प्रोजेक्ट चलू हो गया है कमपनी की हमारी बोरोविंग बहुत ही कम है आल्मोस्ट देट फ्री कमपनी है कुल देट सी हमारी कमपनी में डेट इक्विटी हमारी 0.12% है ओली 0.12% हमारी कमपनी तो उसके साब से आडर बूक, ठीक है दो साल में आगे बढ़ियां ग्रोथ की उमीद है सर हमारी शोब कामनाय भी आपके साथ हैं आज बहुत अच्छा लगा आपसे बाच्शियत करेंगे बहुत शुक्री आपका हमें समय देनी के लिए आज बढ़ियां तीजी 5% के आज पास की और ये साल अच्छा बीता है अच्छा नहीं बहुत अच्छा बीता है शेर के भाव तकरीबन तीन गुने के आज पास पहुँच गए हैं जहां से शुरुवात की थी इस साल की दो सच्छी रुपे के आज पास का भाव है आपको कंपनी कैसी लगती है और इसको लेकर आप क्या राइदेना चाहेंगे करोड़े साफ इस मारा तो उस से धिन बहुतर है आप स्कुर्णार स्कूर आप यह करों गया तो अर्म। पजंदें करता है कि पिस्वे सालibel अड्साइब करोड था तो उस हैसा आप से देखा गाइता है तो आप काफी बहतरी फंड़मेंटिस लगे राव आते हैं और जो हाइडूजिन के अग्राइट अग्रेशन का नाया उनका प्रोड़क्शन शुरू होगा, तो वो दो इक जेंग चिंजर बने का कि इसका मार्केट सीपाइच का जो पचास साड़ गार कुर्न का इंडिया में, और तो जो 10% भी भी कर रहे हुआ है उसके लावा जो नए प्रोड़क्ट एड़ की है यह पॉजितिव है उजे इस टॉक फिली दोजा चॉबिस का अच्छा परफ़र्वर स्टॉक रहेगा चार सुरुपे के लक्ष भी यहां पर आ सकते हैं ठीक है चॉबिस के लिए दो चार सुरुपे के लक्ष बढ़िया है मन एंडस्टी एक सॉलिट कंपनी और मैनेजमेंट का कन्विक्शन भी है आगे की ग्रोथ को लेकर आशिय जी बहुत शुक्रिया आज आपका समय देने के लिए और तमाम शिवरों पर पर प्राय साजा करन करने के लिए इस शो को हैं समाप्त करेंगे लेकिन आपको बता दें कि इटी नौ सुदेश सभी भारत वासियों को बढ़ते भारत के साथ आगे बढ़ने में मदद कर रहा है और इसके लिए हमने सुंद्रम म्यूच्वल फंड के साथ निमेश डे लॉंच किया है यह मुहि करके अपने विद्धी भाविश को मजबूत किया जा सकता है हर मेने के पांस तारी को आप जरूर देखी इटी नौ सुदेश पर निवेश डे पेशो में फिलाल इतना ही लेकिन एक छोड़े से ब्रेक के बाद लेकर आएंगे स्टॉक्स पड़ापट आपकी जाएगा नहीं नमस्कार झाल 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 एक जाने जाएगा झाल टापकी जा एक जाएगा झाल इटी है क्या है लेख़े सब्सक्ति में जाएगा जाएगास झाल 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 याल झाल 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 बाजार में लगातार पांस सतर की अच्छी तीजी के बाद नए सीरीज के जो शुरुबात विए जनवरी सीरीज के साथ हुई है प्रफिट टेकिंग हम देख रहे हैं 82 अंक नीचे इस वक्त निफ्टी आपको देखेगा आटो आटो इंसलिरी में आज तेजी है कंजमशन वाले शियर भी ठीक कर रहे हैं और आज निफ्टी के टॉप 3 गेनर सारी की सारी टाटा ग्रूप की कम्प्रीज है टाटा कस्यूमर, टाटा मोडर्स और टाटा स्टील Tata Motors, Tata Consumer में 4% कास्पासी तेजी है Tata Steel 1% उपर कारोबार कर रहा है लेकिन दूसरी और सरकारी बैंक ये थोड़े प्रेशर बनने काम कर रहे हैं बाजार पर OMCs और IT Stocks में Infosys और Tick भिंदरा के शेर से आज हम प्रेशर देख रहे हैं और Pride बैंकों में इंडेसिन बैंक, कोटक बैंक आज बाजार को आज थोड़ा सा नीचे खीचने काम कर रहे हैं लेकिन अब बचा हुआ सत्र एक घंटे का है वाइदा बाजार से किस तरह संकेत मिल रहे हैं और क्या करना चाहिए आपको क्या आज पोजिशन लेके आपको जाना चाहिए अगले हफते के लिए ये सब समझेंगे अगर हम एफनों की बात करें तो देखिए अभी तो आप एंजॉई कीजिए नए साल की छोटे हमनाई है बजार रहताबरत और तेजी दिखाई हुई है दो महीनों के अंदर करीब 12% का रिटन दी दिया और एफडी से भी जादा है पूरे साल की एफडी से भी है बार बार इसलिए बोलता हूँ क्योंकि इंडाइसिस में तो ज़्यादा सोचना नहीं होता न इंडाइसिस तो देश का इंडाइसिस है निफ्टी बाला देश की टाफ 50 कंपरीज फिर कोई ज़्यादा चले कम चले उसकी बात अलग होगी लेकिन अगर आपने सिर्फ इंडाइसिस में पैसा लगाया है या लगा रखा था तो आपके बास गेन कफी शानदार आए है यह क्या रिपीट टेली कास्ट होगा इसको लेकर में थोड़ा सा डाउट है ऐसा नहीं कि बाजार के अंदर रिदम कमजोर हो जाएगा लेकिन बाजार के अंदर चर्निंग होगी यह चर्निंग शेयर्स में भी होती है सेक्टर्स में भी होती है और लोगों में भी होती है जो बाहर रहेगे उनको अंदर आना जो अंदर आगे उनको बाहर में तो जाना है तो वो चर्निंग लोगों में भी होगी वो अकाउंट्स में भी होगी तो इसलिए उसको एक समय चाहिए होता है वो समय कई बार 10 दिन का होता है कई बार एक महीने का होता है इसी समय को कई लोग इसको konsolidation कहते है कई लोग इसको profit booking कहते है कई लोग इसको कहते है कि market का थोड़ा ठेहराव है चर्निंग हो रही है अब जिस नाम से मर्जी पुकारे जैसे कनेया के कई नाम है ऐसे market के भी उताः चुड़ाव के कई नाम है इसको नाम अलग अलग संगया दी जा सकते है कुल मिलाके trend market का positive है जारा तरह चीज़े अच्छी आई है जैन मंत के अंदर जैसे roll over अच्छा आया FIS का confidence आया अच्छा market का return आया बस एक चीज़ नहीं आया अच्छी जो जैन के अंदर मुश्किल कर सकती हो है risk reward ratio वो अच्छा नहीं आया क्योंकि वो अलड़ी इतना चल चुका है कि आपका risk reward one is to one का है यह मैं उन लोगों के लिए बता रहा जिनका swing में believe है और जिनका 5 साल 10 साल का believe है उनके तो calculation है नहीं है उनको तो रोज टीवी भी नहीं देखना चाहिए उनको तो कभी कभार चीज़े समझ ले और उसके बाद आगया जाने तो इसलिए swing trader traders के लिए ज़रूरी है लेकिन वो बात अलग है एक चीज में और आपको बता दूँ global market और FIS की बदौलत हम यहां तक पहुंचे हुए है उसमें DIs ने support का काम किया है इन दोनों में कोई भे ठहरावाएगा तो शुरुआती जटके ज़रूर लगेंगी ये profit booking के जटके हो सकते हैं तो इसलिए global और FIS को आप रोज के रोज चेक करें कल 70% long हो चुका है और हमने कई बार आपके समने नोटिस करवाया कि FIS टिपिकली इंडिया में 80-82% तक long चले जाते हैं क्योंकि आने वाला साल चुनावी है और earning का सीजन है इसलिए शुरू इतना buy ना करें सेल करने के के सिगनल आगे उसका जवाब है ना उसके लिए जरूर रुकना चाहिए तो आप अपने profits book के बारे में सोचे या trailing stop loss लगाए या किसी भी dip में enter करने के बारे में सोचे और जो भी सोचे हों one is to one के हिसाब से सोचे और जिनकी बस पुराना है उनको सिर्फ trailing stop loss लगा के enjoy करना है अब तीनों मैमान हमार साथ हैं ज्यादा समय लेंगे नहीं उन तीनों मैमानों को मैं जरा बता रेता हूँ कौन कोन है फिर प्रेंका उनसे सवाल जब किसी से को आगे बढ़ाएंगी गुरांग शाह हमार साथ है उनसे बाचित करेंगे आरित्य अरोडा हमार साथ है जो काफी अच्छे से ढूनते है शियर्ज वगरा इसके लवा राजेश पालवी में मारसा जूर चुके है राजेश सर काफी दिनों बादा है इसलिए शिकायत भी है और एक request भी है आप रेगुलर और जल्दी जल्दी आया कीजिए राजेश जी आपको हम इतनी छुटी हम तो अफोर्ड ही नहीं कर सकते हैं आपके इतनी छुटी स्क्रीम पे तो बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का आज समय देने के लिए और आज हम आखरी शो आपके साथ कर रहे है दोजार टेश का गलस फहमी नहापाली का दोजार चौबीस में भी हम आपको इसी दर से डिस्टर्ब करते रहेंगे परशान करते रहेंगे ताकि आपकी इंटेलिजेंस हमारे काम आ जाए प्रेंका जी अब आप शुरू कर सकते हैं करने में आप इंडेक्स को कैसे ट्रेट कर रहे है जिसको हम बोल सकते की सेक्टरल रोटेशन या चानिंग या पोजिशन का अज़ेस्मेंट वो सारी चीज़ें हमें आज के सेशन में देखने को मिल रही अगर ओवराल देखे तो रोलोवर भी पॉजिटिव साइट पे हुए निफ्टी में देखे तो लास्ट त्री मन्त शिक्स मन्त रोलोवर एवरेज के हायर साइट पे हुए और अगर हम देखे डेटा में तो अल्मोस्ट यहाँ पर हमें करीब 31 लाग शेर्स का इडिशन रोलोवर डेटा में देखने को मिला है निफ्टी पॉइंट अव्यू से तो जो दिखाता है कि लॉंग साइट की पोजिशन में यहाँ पर रोल होते हुए दिखी और इस स्टॉक्स में भी देखे में 2024 के पहले वीक में हम हो सकता 22,000 के लेवल को भी क्रॉस करते वे दिखे निफ्टी में और यहाँ पर जो डेटा बने में उसके हिसाब से जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है वह करीबी 21,600-21,550 के जब तक यह लेवल नहीं तूटेंगे चोटी-मोटी गिरावाड या चोटे-मोटे डिप जो मिल रहे है उसमें एक बाहिंग की पोजिशन ही रखनी है मेजर शॉट कवरिंग जो बनेगी वो बनेगी 21,850 के उपर और वहां से हम फिर 22,000 के लेवल को भी क्रॉस करते भी दिखेंगे बैंक निफ्टी का structure भी bullish है आज के data को देखे और overall structure देखे तो बैंक निफ्टी में 48,100 एक important support area spot पे इसको अगर हम hold out रखेंगे तो मुझे लगता है कि यहाँ पे towards closing हो सकता है कि बैंक निफ्टी में कुछाल देखने को मिले और बैंक निफ्टी 48,400, 48,500 की तरफ भी बढ़ते वे दिखेंगे और हमें लगता है कि अगले week बैंक निफ्टी के target हो सकता है 48,900, 49,000 की तरफ देखने को मिले तो यहाँ पे भी trade setup bullish है बैंक निफ्टी का ठीक है बैंक निफ्टी का trade setup काफी bullish देख रहा है तो इस वक्त इंडेक्स पे अब भी इतनी तेजी होने के बाद भी longs की ही सलामार exports की आ रही है ठीक है यह तो एक technical check हुआ quickly गोरांक से भी समझते हैं गोरांक बहुत बहुत स्वाकत है आपका बहुत दिन बाद आप भी आएं 2023 का यह आखरी trading session भी है 2024 के लिए आप outlook क्या लेकर चल रहे हैं हमारे viewers के साथ जो share करेंगे दन्यवार प्रियंका जी आपका और आप सभी को शुब दिन हमारे तरफ से सबसे पहले तो नए वश 2024 की आपको डिमपी को अभिशेक को पूरे 89 स्वदिश की टीम मंच पर उपस्तित महानु भाव और सभी दर्शकों को हमारी कंपनी जीवज़त और हमारे तरफ से देड़शारी शुब कामना और परमात्मा से प्रात्ना है कि आपका स्वास्त बना रहे ओमिद तो बहुत सारी है प्रियंका जी दोजार चॉबिस है लेकिन थोड़ा बात अनुमान ये भी है कि पहले आदे हिस्से में दोजार चॉबिस के जनवरी दोजार चॉबिस से लेकर के शायद में जून चॉबिस तक थोड़ी उठापटक वलटालिटी जादा हो सकती है तीसरी दिमाई के नतीजे का आगाज होगा दूसरे हक्ते में जनवरी दोजार चॉबिस में उसके पश्चाट बजेट पेश किया जाएगा माननेयम वित्तमत्री जी श्रीमती निर्मला सितरामन जी जादा फिर बदला होने की संभाव ना कम है क्योंकि बजेट ऑन अकाउ हर एक गिरावट में खरीदारी की तहले तो राय है और हमारा अनुमान यह कहता है कि इस वर्ष जैसे हमने करीबन 20% का रिटर्न देखा है संसेक्स निफ्टी में उसकी तुल्ना में शायद 2024 में एक बहुत ही कॉंसर्वेटिव अगर रिटर्न का अनुमान में लगा सको तो और फिर केलामिटी इस प्रकार की चीजे पर अनुमान लगाना बहुत मुश्किल हो जाता है प्रात्मा तो यह रहेगी कि ऐसा कुछ देखने नहीं मिले 2024 में और अगर ऐसा ही होता है तो शायद यह जो रिटर्न की मैंने ओसतन दर्बद आई है उपर के तरफ जा सकती है अ जाले है जहां पर आपको बेतु की जानकारी मिलता है बिनी किसी बुनियाद के उससे दूर रहे ठीक है बढ़िया सला आखरी जो सला थी नो वो ज्यादा काम की है उस पर ज्यादा अमल करने की जरूवत है लेकिन इस वीच मिड़केप इंडिक्स रिकॉर्ड उचाई पर ह 46,000 का भी आखड़ा पार कर लिया और इस बार की जो तीजी हुई है और उसमें एक खास बात ये रही कि जब जब डिप्स आएं उसको बाइक किया गया है तो कन्विक्शन जो मिड़केप स्टॉक्स पर है वो पुरा का पुरा भरपूर है मिड़केप में हम शेर भी जाने गोरांग सर से कि उनको क्या पसंद है आपको कहां दाव लगाना चाहिए 2024 के लिया है लेकिन फटा-फटे काम करते हैं ट्डिंग कॉल समझ लेते हैं और आदित को भी शामिल करते हैं आदित बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए आज आज आपकी तरफ से कौन से श आपको थोड़ी प्रॉफिट बॉकिंग दिख रही है तो बजार में थोड़ा सा ट्रेंड न्यूट्रल टू नेगेटिव बंदा हलका सा प्रॉफिट बॉकिंग है तो उसके चलते एक्सेस बैंक में सेल कॉल रहेगा 1095 में और स्टॉप लोस रहेगा 1140 और टार्गेट र बाकी कि भी जो प्रॉफिट सेक्टर के जो बैंक से वहां पर कमजूर ही हमें देखने को मिल रहा है लेकिन आदित एक ही शेर आज के लिए आज तो साल खतम हो रहा है मतलब आज का अकाउंट तो आज ही क्लोज हो जाएगा कोई और शेर बताएंगे आप मैं चाहता हूं कि लोग अराम से अपना न्यू येर मनाएं थोड़ा पार्टी आटी करें मैंने चाहता हूं कि स्टॉक के बारे में सोचे कि अभी अगले साल में क्या होगा ठीक है सभी लोग अभी से पार्टी के मूड में है और आदिती के इस सोच से नहीं साब भी हो गया है लेकिन राजिय जी आपके पास आप तो ऐसे तीन शेर देते हैं हम उमीद करके चलेंगे कि आप जो इनकी एक के जो कमी है ने उसकी भरपाई आप कर देंगे पिलकुल अमिशक जी तो मैं ती ही शेर दूँगा आज भी और पहला शेर रहेगा पार्टी बनाने के लिए अधित जी को फ्लाइट जरूर लेनी होगी तो इंडीगो का ही शेर रिक्मेंट करूंगा मैं कि इंडीगो का स्टॉक में देखें जिस तरह के से आज मोमेंटम यहाँ पर एक्स्टेंड होते वे दिखेगा बहुत जल्दी यह स्टॉक वापस अपने अल्टाइम हाई के उचाईयों को छूता वा दिखेगा तो हमें लगता है इंडीगो को यहाँ पर बाइल क्या जा सकता है अपसाइट के टार्गेट 3020-3030 की तरफ आते वे दिख सकते हैं स्टॉप लोस होगा करीब 2915 का दूसरा स्टॉप जो पसंदा रहा है वो है गेल का अल्रेडी ओल्टाइम हाई पर यह स्टॉक ट्रेड करते हो दिख रहा है यह स्टॉप में जिस तरह के से लास्ट सीरीज में एक तेजी का कदर्शन किया है हमें लगता है य स्टॉप लोस रखेंगे हम करीब 157 का वो जो तीसरा स्टॉप बाय करना है वो मिटकेब बैंकिंग में प्राइवेट बैंक में हमें आर्बियल बैंक यहां पे काफी अट्रेक्टिव लग रहा है आज भी देखे तो बैंक निफ्टी भले नीचे लेकिन आर्बियल बैंक म अगर स्टॉक का देखें तो जो ब्रेक आउट हमें एक का पिछले सीरीज में देखने को मिला था वो ब्रेक आउट को अभी भी यहां पर होल्डाउट करते वे दिख रहा है जिस तरिके से यहां पर नीखली चार्ट बने वे हमें लगता है और बील बैंक में मोमेंटम यह ओके सर तीन शेर आपने देदी है गेल तो खेर हमारा फेवरिट है हमने कई बार इसके बार में नोटिस कराया अब इतनी स्पीड पकड़ चुका है जबरदस गैस इसके अंदर आ चुकी है और यह अब नई दिशा के तरफ वापिस बढ़ता हो दिख रहा है गेल आपकी ल जुढ़े ऑप्शन का ट्रेड बताने के लिए करते हो कर दो को अब नितलेशी कल ही आपने पुट दी थी ना कल आपने बताई थी ना कि पुट को प्लस करना है जी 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 संसेक्स की वहां पर टागे टागया चाट सब्सक्राइब तो आज आपकी पुट में कितना प् कल बदिलवाही थी ना पुट तो देजरो पुट का पर पिटा आवे इसका लॉट कितने का है यह यह संसेक्स का 30 का लॉट है किया? निए 10 का लॉट है ठीक है तो 10 के लॉट पे तेजरो पे पुट आप पुट आरे इसका महला पंधरां पार पुट आपको वेनिफिट आर दीजे रफ रफ में पंदरा सो अरपया आपको मिल रहा है सेंसेक्स की अमूमनम इंडाइस में निफ्टी बैंक निफ्टी रेखते हैं बट सेंसेक्स की ऑप्शन भी एक्टिव रहती है नितले जी ने कल उसकी शुरुआत किया हम भी कुशिश करेंगे उसके बारे में थोड़े और जानकारी आपके सामने रखेंगे नितले जी अब बताओ आज का उप्शन का ट्रेड़ दीको आज का उप्शन का ट्रेड़ भी टीजे इस मूतार में तो ठीक है तो आपके जो satisfpción का ट्रेड़े में रफरफ में मानता हूं मिल जाएगा अब चाहिए तो एक बार इसका बी ले सकते हैं ने के लुज़ intimidated इस मोटर की टू जिरो टू जिरो की पूट है हल्की मुनाफ़ा वसूली होगी तो पाच सजार पे आपके अकाउंट में आ जाएंगे चोदा सो रुपे का टूटल रिस्क है इसके अंदर बस तो कल की शांदार इस सेंसेक्स वाली पूट की बदाई और उमीद करते हैं इसलिए आपकी ये पूट भी अच्छे से चल जाए दस में से नो लोग इसलिए नुकसान खाते हैं क्योंकि वो एक तो अपने फानेशल डिसिप्लेन को मैटर नहीं करते हैं और दूसरा स्टॉपलोसिस को थोड़ा सा अच्छे से मैटर करें ये जो एफे पॉइंट के नुकसान के साथ अभी निफ्टी ट्रेड कर रहा है लेकिन एक शेर ने डेरिवेटिव के शेर ने 20% का सरकेट लगा दिया उस शेर का नम है आईडिया गुरांग सर आप से मैं जड़ा पता करूंगा अभी ये 15 मिनिट के बाद खुल जाएगा क्योंकि अभी सर ये वोड़ाफोन आइडिया को लेकिना काफी मार्केट में बज है कि 23-24 का हो जाएगा कुछ बज ये भी है कि रादागेशन दमानी का नाम भी आ रहा बीच में कि शायद और भी कुछ बाय किया लेकिन सभी सोर्सिस माउस से है सर आपकी कैलकुलेशन आपकी रीडिंग पर या फिर जो भी एक्स, ट्विटर वगरा वगरा जो भी है जो विश्वी विद्याल है मायन न जाते हैं अनदुख्रित जानकारी को लेकर के तो ये सब चीजों पर आपको ज्यादा ध्यान और मैं तो मैं चाता हूँ इंपी के एक तीसरी सक्षम मजबूत Cellular Service Provider Company जो और भारती एडल का मुकाबला कर सके क्योंकि फिलाल तो डिल्पॉली है 5G को लेकर के जो डिविश करना है टेक्नोलोजी में उसके उपर कोई कारोबारी विसकार योजनाओं को लेकर के टिपनिया नहीं आई है वड़ाफून आइडिया के तरफ से महीने दर महीने उप पर मापड़न करता हूं तो लोग क्या कहते हैं उस पोर में जादा देरान नहीं देता हूं मैं तो यह कमगा और बुनियारी तरक के आदार पर वड़ाफून आइडिया पर हमारी मुनाफ़ा रोसली आफिक बेशनी किराई और राइड कुछ और स्टॉक्स जो टेक्निकली किसना से देख रहे हैं उन पर भी बात करेंगे लेकिन स्पीच अमारे साथ प्रकाश पर दर्शी भी जुड़ गया है और एक को एक्स्लूजिव न्यूज लेकर आया है इंटरिम बज़ट से जुड़ी हुए ये न्यूज है तो और इचिना उस देख कुछ एक्स्लूजिव जानकारी मिलिया है उसके मताबब सरकार आर्तिक रूप से कमजोर मैला को सीधे वित्य मदद देने पर विचार कर रही है परकाश कहीं सारी वेलफ़र स्कीम सामने आएंगी अभी कौंसी स्कीम आपके पास कौंसी इसी इंफर्मिशन आ रही है अभी आपके पास देखिए अगामी अंतरीं बजट में सरकार विमन सेंट्रिक स्कीम की घोशना कर सकती है सुतर हमें बता रहा है कि इस मसले पर चर्चा की शुरुआत हो गई है हला कि जो डिसकेशन है वो काफी इनिशियल स्टेज पर है लेकिं चर्चा की शुरुआत हो गई है सुतर हमें बता रहे हैं कि जो इलिजिबल विमन बेनेफिशरी होंगी उन्हें डिरेक्ट फिनांशिल सपोर्ट का बेनिफिट जो है वो दिया जाएगा सुतर हमें बता रहे हैं कि नॉमिकली वीकर सेक्शन से आने वाली जो महिलाए हैं उनको इसका फाइदा दिया जा सकता है सरकार के अंदर इस मसले पर चर्चा के शुरुआत हुई है हलाकि कोई final decision अभी नहीं हुआ है लेकिन सुतर हमें बता रहे हैं कि इस scheme के structure क्या होगा जो annual income कितनी होनी चाहिए eligibility criteria क्या होगी साथी साथ जो amount transfer किया जाएंगे उसकी size क्या हो इस मसले पर अभी चरचा चल रही है और कोई final decision नहीं हुआ है इसके अलावा वो ऐसी महला है जिनके अमर 21 साल से जादा है और इस तरह किसी scheme में वो cover नहीं है उनको इसका फायदा दिया जा सकता है साथी साथ जो दूसरे financial aspects इस scheme के हो सकते हैं उस पर चरचा की जा रही है ये भी देखा जा रहा है कि कुछ मوجودा जो scheme है क्या उसको नए scheme के साथ merge किया जा सकता है इसकी feasibility भी देखी जा रही है हलाकि चर्चा के शुरुआत हो गई है लेकिन final decision नहीं हुआ है सुतर हमें बता रहे है कि बज़र के करेब इस पर फैसला लिया जा सकता है और राइट आपने समी देशवासियों को बढ़ते भारत के साथ आगे बढ़ने में मदद कर रहा है उनके portfolio को structure करने में मदद कर रहा है इसलिए हमने सुन्दरम mutual fund के साथ निवेश डे लांच किया ये महिम देश के सबी लोगों को अनुशासत तरीके से लगातार अपने personal finance portfolio को बनाने में मदद करेगी इटिना सुदेश और सुन्दरम mutual fund के साथ जुड़िये सीखे कि कैसे mutual fund में SIP का रूप पकड़ के आप अपने आपको financial security secure कर सकते हैं पर मैं इने की तांच तारी को इटिना स्वदेश पर लेखें निवेश टे हूँ मैं अच्छी अच्छी झाल झाल मैं झाल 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 किस्ज तेरी और से इटिनाव सुर्देश के लिए शुब कामना है मुझे बताया गया कि ये नया चैनल है नमस्कार आप देखना शुरू कर चुके हैं बनो अपना फिनांस मिनिस्टर मैं हूँ आपके साथ प्रोशान द्वांडे बनो अपना फिनांस मिनिस्टर में हम आपके लिए निवेश के नयने तरीके ले कराते हैं और इसके साथ ही आपको निवेश के मोर्चे पर जागरू करने की कोशिश होती है हमारी कोशिश काम्याब होती नजर आ रही है क्योंकि हमारा मकसद था हमारा धे ये था कि देश के छोटे शहर, छोटे इंवेस्टर और ऐसे लोग जो शायद निवेश के तौर तरीकों से इसलिए वंचित रह जाते हैं क्योंकि उन्हें प्रॉपर जानकारी नहीं होती है उन तक हमारी पहुंच बने और आज के हमारे शो में एक ऐसे ही दर्शक क जो सवाल है वो वाकई उस सवाल ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि इटीना स्वदेश जिस मिशन में लगा हुआ है अंतिम व्यक्ति तक जो है वो निवेश के तौर तरीके बताने की वो पूरी तरह से काम्याब होती नजर आ रही है और आगे शो में हम जब उन व्यक्ति की तमाम सवाल नेंगे तब आपको हम बताएंगे कि आखर क्यों हम इसी बात करें लेकिन आज मूचल फंड का रिपोर्ट कार्ड भी हम आपके सामने ही शो में रखेंगे आपको बताएंगे कि 2023 के कौन से दंदार फंड रहे जिनोंने बहुत ही जबरदस तरीके से लोगों इसको को निराश किया ये भी डेटा हम आपके सामने रखेंगे अब नहे साल की तयारी तो नहे साल में कैसे आप अब फंड का चुनाव करें वो भी हम आपको गाइड करेंगे इसके अलावा आपको बता दे कैसे आप अपने परिवार का निवेश पोर्ट्फोलियो बना सक प्रदर्शन कैसा है इन सारे पहलू को हम आज आपके सामने बहुत आसान भाषा में रखेंगे इसके अलावा हर रोस की तरह हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपना बैलेंस प्रोटफोलियो बना सकते हैं अगर आपके निवेश, इंशुरेंस, क्रेडिट कार्ड, क्रिप्टो और लोन से जुड़े सवाल हैं तो आप हमें वाटसेप कर सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर आप कॉमेंट बॉक्स में भी सवाल पूछ सकते हैं हम उन सवालों को भी शामिल करेंगे और इसके साथ ही अगर आप सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं तो वहाँ पर भी कॉमेंट के जरीए आप अपने सवाल हम तक पहुँचाईए हम आपके सवालों को अपने शो में शामिल करेंगे तो चलिए शो में सबसे पहले हम अपनी एक्सपर्ट को शामिल करते हैं हमारे साथ श्वेता रजानी जी हैं जो की हेड हैं म्यूच्वल फंड्स की आनंदराथी वेल्थ में श्वेता जी बहुत-बहुत स्वागत आपका ईटी नाव सुदेश में और नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं आपको आप इसी तरह जो निवेशक हैं आम लोग हैं उनका मार्ग्धर्शन करते रहें और हमारे साथ जुड़ी रहें यही हमारी शुभकामनाएं हैं, यही हमारी आशाएं हैं तो पहले caller को शोहता जी सबसे पहले जोड़ते हैं दिलीब हमारे साथ हैं दिलीब जी नमस्कार पहले तो ये बताइए आप देश के किस हिस्से से बात कर रहे हैं कहां से बात कर रहे हैं और उसके बाद पूछिए आप क्या जानना चाहते हैं हाजी मैं अंदर बाद से बाद कर रहा हूँ जी, पूछे क्या जहां चांते है हाँ, एक्षिली मैंने अपना फॉंड का लिग के रखा था आपके वहां पे कि 50 लेक्स मेरे पास ओन एंड है जो अभी मैंने जो अल्टरनेटिव फॉंड उसके अंदर डिक्रिविट किया हुआ है जो मुझे रिटर्न होने बाद है तो उसको लॉंग टर्म के लिए मुझे अपना पॉपस गेंग करना है तो उसके लिए किस तरह समें इन्वेस्मेंट करना चाहिए जो भी आपके सामने रखी उनको बताईए क्या करना चाहिए जी दिल्व जी मैंने आपका पूरा पूर्टफोलियो देखा जो आपने भेजा था तीन चान मेरी अब्सवेशन की जो मैं आपको बताना चाहूंगी सबसे पहले तो आपने आज की दिन में जो निवेश कर रखा है वो 96 प्रतिशत डेट की तरफ है चार प्रतिशत आपके जो ELSS schemes है वही आपका equity portion है पूर्टफोलियो का अब आपके उमर को अगर हम देखें और आपके पास जो लंबा समय है निवेश करने के लिए मेरी सबसे पहली सला आपको यह रहेगी कि आप 70 प्रतिशत कम से कम equity में रख सकते हैं 30 प्रतिशत आप debt में रखी debt में आपका MPS आपने जो FD कर रखी है अब वो सारा आ जाता है इसका फाइदा यह होगा कि अगर आप इसको लंबे प्रतिशत तक एसे ही रखेंगे तो आप करीबन 12 से तेरा प्रतिशत का return अपने portfolio में पकड़के चल सकते हैं दूसरा जो आपने debt भी कर रखा है आपने काफी lease financing invoice discounting कर रखा है जो की जोखिम वाले आपके debt के instruments हैं तो वो आप ना करें क्योंकि जब हम debt करते हैं तो हम safety चाहते हैं हम liquidity चाहते हैं जो आपको यहां नहीं मिल रहें उससे बहतर आप equity में रहेंगे sovereign gold bond आप चाहें तो continue कर सकते हैं अगर आप future में वो consume करने वाले हैं तो यह मेरी कुछ सला है पांच हजार की SIP से आप शुरुआत करें अगर आप आज भी शुरुआत करेंगे तो अगले 10 साल तक आप एक करोड जमा कर पाएंगे और आपकी जो investments है एक एक लाक्स की उसमें से 17 लाग के आसपास आप equity में शिफ्ट कर सकते हैं वह आपको अगले 25 साल तक आप continue करेंगे तो बारा करोड पे ले जाएंगे इसके अलावा एक्विटी का portion बिल्ट करने के लिए मैं आपको कुछ funds की सला देना चाहूंगी वहाँ पे आप HDFC का flexi cat fund, अल्कबुला का small cat fund, HDFC का small cat fund, कोटक का multi cat fund इन funds से शुरुआत कर सकते हैं और जैसे जैसे आप amount बढ़ाते जाएं आप schemes और add करने अपने portfolio में ठीक है दिलिब जी अमीद करते हैं कि आपको आपके तमाम सवालों का जवाब मिल गया हो अगले जो दर्शक हैं उनके सवाल की और बढ़ते हैं राधिश्याम पांडे हैं जिन्होंने यूट्यूब के जरीए अपना सवाल हम तक का पहुँचाया है और बहुत सारी जानकारी हैं इन्होंने हम तक पहुँचाई हैं उनमें 5000 कौन्ट small cap में इनका investment है 5000 SBI कौन्टर regular SIP इनकी चालू है और ये 10,000 की SIP और करना चाह रहे हैं और उसके लिए guidance इनको चाहिए बाकी details श्वेता जी आपके पास होगी बताइए क्या करना चाहिए राधिश्याम जी सबसे पहले तो मैं आपको कहना चाहिए नहीं कि ये दोड़ों ही funds जो आपने चुने हैं आपके SIP के लिए SBI का fund और CONT का जो small cap fund है ये दोनों ही बहतरीं fund हैं तो ये आप जारी रखें इसके अलावा अब आप 10,000 के लिए team fund मैं आपको और सला दूंगी एक हो गया Canada Rebecca का flexi cap fund ये आप ज़रूर you know consider करें इसके अलावा आप एक small cap fund चाहने तो और जोड़ सकते हैं या एक कोटक का multi cap fund ले ले अपने portfolio में और एक DSP का equity opportunities fund ये तीन fund और आप जोड़ ले पोड़ ले पोड़ ले पोड़ ले तो रादेशाम जी आपके दोनों fund बहुत ही बहतरीं है इसके अलावा जो आप निवेश 10,000 का करना चाहते ह उसे भी आपको एहम तरीके से आगे बढ़ाना होगा और उसके लिए क्या विकल्प आपके सामने हैं वो हमने आपके सामने रखे चलिए अगले दर्शक की बात करते हैं और इसी दर्शक की बात मैं शोड़ की शुरुवात में कर रहा था जो इटीनासोदेश का मकसद था क चोटे शहरों में निवेश को लेकर जाग रुकता है हर व्यक्ति चाहे उसकी बज़त कम या जादा हो वो निवेश के लिए आगे बढ़े और अगले जो दर्शक हैं शिवशंकर पाल जहां उन्होंने अपना सवाल हम तक पहुँचाया है और शिवशंकर पाल जो हैं उम् शुरू किया और शो देखने के बाद उन्होंने शायद उनको जानकारी नहीं थी लेकिन शो में अक्सर होता है कि हम बहुत सारे फंड बताते हैं हर दिन नय फंड और सबकी अलग-अलग पॉर्टफोलियो के हिसाब से होता है लेकिन उन्होंने इन सारे फंड को लेकि वो जब कहीं भटक रहा हो तो मार्ग दर्शन ले तो शिवशंकर पाल साहब हम आपको बहतर तरीके से यहाँ पर गाइड करने की कोशिश करेंगे और सबसे पहले तो आपका शुक्रिया क्योंकि आपने हमारा शो देख कर अपने निवेश के नजरिये को आगे बढ़ाया स्टडीज हैं उन्होंने बहुत सारे फंड जुटा लिए जरा बताइए उनको बहतर सला आपकी क्या होगी शिव जी सबसे पहले तो आपको कॉंग्राचिलेट करना चाहूंगी कि आपने शो सुनके सीखा और आपने नियूचल फंड की आपकी जरुनी शुरू की कुछ चीज़ें हैं जो आपने बहुत सही भी की हैं अपने पॉर्टफोलियो में जैसे आपने स्मॉल कैप फंड ले आपने दो तीन फंड नहीं लेके आपने कम से कम 14-15 फंड ले कि अगर कहीं कुछ गलब भी चला गया तो आपके पूरे पॉर्टफोलियो में इतना जन दिवेश कर रहे हैं अगले एक साल के लिए पांट साल के लिए, और आपको क्या है, कितना पैसा आपको चाहिए दस साल बास पांच साल बास ये ऊप वो आपको सही दिशा दिखाएगा फिर कि आपको हर महीने कितना निवेश करना है उस लक्ष तक पहुँचने के लिए दूसरी बात मैं आपको कहूंगी कि आपने जितने भी mutual fund के details हमारे साथ share किये हैं सारे equity के funds हैं जो share वाले fund हैं आप लेकिन पूरे portfolio में debt होना भी बहुत जरूरी है तो जैसे आपके पास provident fund हो गया या कहीं आपने FD जोड रखी है या debt mutual fund हो वो भी आपके portfolio में होना जरूरी है आपकी जो उन है उसके हिसाब से आप 70% आसपास equity रख सकते हैं या equity fund और 30% आप debt रखें तो ये ज़रूर ध्यान में रखें अगर आप कर रहे हैं तो बहुत अच्छा नहीं तो फिर ये ratio आप ध्यान में रखना तीसरा आपके funds में बहुत सारे funds ऐसे हैं जो small cap है small cap मतलब जो छोटी size की company हो में निवेश करते हैं कुछ portion वहना होना बहुत अच्छा है और पिछले एक साल में small cap बहुत अच्छा भी किया है लेकिन सारा पैसा आप एक ही category में नहीं निवेश कर सकते तो आपको हर category यह थोड़ा large cap fund जैसे बड़ी size की जो company होती है mid size funds और small cap तीनों ही आपके portfolio में होना बहुत ज़रूरी है तो कुछ funds जो मैं आपको सला दूँगी कि आप exit करें अपने portfolio में से और मैंने ये note down भी किये थे आपको बताने के रिए आदिती बुर्ला का large cap fund, access का small cap fund, nippon का small cap fund, camera robaiko का small cap और tata small cap यह आप अपने portfolio में से निकाल दे, इसके अलावा भी आपके पास 3 small cap fund हैं जो अच्छे हैं वो आप continue करें कुछ funds जो आपको add करने चाहिए, क्योंकि आपकी portfolio में जैसे मैंने कहा large cap कम है तो आपको large cap बढ़ाना है, so DSP का equity opportunities fund आप add करे, HDFC का flexi cap fund, ICICI का dividend yield fund, यह तीन fund आप अपने portfolio में जोड दे, तो आपके पास करीबन 10 fund हो जाएंगे, 50% के आसपास large cap होगा, 50% mid or small cap हो जाएगा आपके पास, तो यह पामेरी सला है जी आपके लिए, बिलकुल, बिलकुल, तो आपको यह खास सला मिली है, और इस सला के हिसाब से, आप अपना जो पूरा portfolio है, वो बना सकते हैं, और एक बार फिर, E.T. नांस उदेश की और से, हम आपको वाकई धन्यवाद देते हैं, और वाकई आपकी सराहना करते हैं, कि आपने अपने निवेश की जो शुरुआत की, वो हमारा शो देखकर की और इसके साथ ही, आपने अपने तमाम परिस्तियों और बाकी सभी चीजों को बहुत बहतर तरीके से मैनेज करते हुए, आगे आप बढ़े हैं, जो भी आप से तु आपके सिलसिले को हमको यहीं रोकना होगा, और आपको बता दें कि 2023 लगबग हत्म होने वाला है, यह साल भारती बाजार के लिए काफी उतार चड़ाओ भरा रहा, लेकिन अंत में साकरात्मत दिशा में बाजार दिख रहा है, दूसरे देशों के मुकाबले भारती एकॉन में मसबूत हुई, मूच्वल फंड इंडस्ट्री ने भी तरक्की की नई उरान भरी, अलग अलग सेक्टर्स के फंड में निवेशको को बंपर रिटर्न मिला, वहीं कुछ फंड्स ने उमीद से कम रिटर्न दिया, आज हमें खास पेशकश आपके लिए लेकर आने वाले ह मेरी सहुद कविता थपलियाल के साथ आप जुड़ेंगे बाजार के दिगज एक्सपर्ट्स उनके साथ होंगे और बताएंगे कहां किस आधार पर निवेशकों को बंपर रिटर्न मिला और कहां निवेशकों को निराशा हाथ लगी, साथ ही जानेंगे 2024 में सही फंड चु झाल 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 2024 में सपने नहीं होडा जी हाँ इसी के साथ हम लेकर आए हैं हमारी बेहत खास पेशकरश में हूँ आपके साथ कविता थपलियाल और साल का अंथ है ये और 2023 में मूचुल फंड का रिपोर्ट कार क्या कहता है इस पर हम बात करने वाले हैं बैसे एक साल के पूरे परफॉर्मेंस के बिना पर उनको हिट बोल देना फ्लब बोल देना तो सही नहीं होगा लेकिन फिर भी इस पूरे साल में किस तरह के नुचुल फंड में किस तरह का प्रदर्शन दिखाया है इन सब मामलों पर बात करेंगे मिरे साथ बहत खास मैमान हमारी स्पेशकरश में जुड़ गए हैं हर्श्वर्त सब्सक्राइब दोनों का स्वागत है और जब भी हम कहते हैं कि आप मुचल फंड खरीदें तो एक साल का नजरिया दो साल का नजरिया उसका पास रिटर्न ना देखे लेकिन हम ऐसे समय पर खड़े हैं मार्केट वाइस अगर हम देखे अर्थ्वरस्था के लिहाज से और अपको कमा के कमा के देने वाला भारत देख रहे हैं और इस पुरे साल में मिठकाप स्मॉल् singular के शेत्रे में बहुत अच्छा पैसा कमाकर दिया है निवेश्य को पुरे साल की अगर मैं बात करूँ तो आप दोनों आप में से कोई एक जो है बächतरी मिचल फंस के बारे म को मैं जाना चाहूंगी हिमन जिया देखिए कविता जैसे आपने का कि हम बात कर रहे हैं कि 2023 में कौन से फंद अच्छे किये तो अबिस्टी जो करेंट टियर की परफॉर्मेंस वो तो इंपॉर्टर पेरमेटर है ही पर जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि एक साल की बिना पर आप नहीं बोल सकते हैं कि फंद हमेशा अच्छा था या रहेगा लेकिन जब हमने परफॉर्मेंस को देखा है ने तो यह भी देखा कि किस्टेंटली कितने अच्छे से परफॉर्म किया है पास में और इनकी जो परफॉलियर कॉंपोजिशन है जो इन्वेस्पेंट स्टा होता है बिल्कुल बट आगने अगर रिस्को कम किया है बहुत ज़्यादा वोलेक्टिलिटी उसमें नहीं है कंपेरिटिव ली बिकॉस यहां पर सब कुछ जो है वो कंपेरिटिव है राइट राइट इसके इसाब से उसको देखा गया है तो कंसिस्टेंसी इन परफॉर्म बिल्कुल आप जो फंद्स लेकर आए हैं वो फिसद्डी फंद्स हैं जिन्होंने इस बाजार की चाल में पाटिसिपेट भी नहीं किया और अपने पियर्स के मुकाबले तो बिल्कुल भी नहीं किया आपका क्या पैमाना रहा है तो देखी कविता अगर हम कह रहे हैं कि अपने इंबेस्टर्स की एक्सपेक्टेशन को मीटनी किया कि उन्हें पॉसिटिव रिटर्न भी दिया हुगा ऐसा नहीं कि जो अच्छे फंद्स नहीं उन्हें पॉसिटिव रिटर्न नहीं दिया लेकिन कोई भी फंड को कोई भी स्कीम को हम एवाल्यूएट करते हैं आपको उधारन के रूप में आगे जाते हैं लेकिन अगर हम देख रहे हैं कि बहुत सारे पारेमिटर्स उसमें कैश लेवर्ज कि किसने कितना कैश में कर लिया क्यों कि मार्केट वैल्यूएशन ठीक नहीं लग रहा था अगर वो कैश में है और अगर टू-टू लेबल भ होते हैं आप कहीं भी ऑनलाइन भी जाके देखेंगे और हर स्कीम अपनी रेशो बताती हैं आप अलफा है बीटा है बहुत सारे स्टेंड डिविएशन है यह रेशो के माईने होते हैं तो अगर आप इसे कंपेर करेंगे तब आपको रियल पिच्चर समझ में आएगी अग अगर हम स्कीम का बीटा देखें स्कीम का अलफा देखें सिफ यह कि मेजर औस एक्से मिल सकता है उदारन के रूप में आपको बताता हूँ एक बेंचमार्क जो है बेंचमार्क् recently मानलीजें 10% return दिया है scheme A, जो पहली scheme number 1 को जो हम देख रहे हैं उस scheme ने 12% return दिया है और scheme B ने 11% return दिया है so benchmark ने 10% return दिया एक scheme है जिन्नोंने 12% return जनरेट किया और दूसरी scheme है जिन्ने 11% return जनरेट किया तो आप कौन सी scheme को बुलेंगे बहतर है scheme 1 क्योंकि 12% return दिया लेकिन ये गलत होगा जब तक हम इसकी volatility को compare नहीं करेंगे तो जो beta को scheme A का वो 1.5 है मान लीजिए और scheme B का जो beta है वो 0.8 है तो इसका मतलब क्या होता है कि पहली आली scheme जो है जिसने 12% return जनरेट किया उसका beta था 1.5 मतलब उसने market से 1.5 ताइम्स ज्यादा volatility लिया portfolio में और उसका return आया सिफ 12% तो ideally उन्होंने ज्यादा risk लिया है और उसके average में उतना return जनरेट नहीं किया उनने 15% जनरेट करना था लेकिन उनने 12% जनरेट किया so it is actually underperformed in that sense scheme B में जहां पे उन्होंने 20% risk कम लिया है 0.8 था उनका beta उन्होंने 11% return जनरेट किया 10% ज्यादा किया benchmark से लेकिन 20% risk कम लिया है so यह parameters आप जब देखेंगे तब आप realize करेंगे कि actually किसमे better perform किया खाली 11 और 12% को आप compare करेंगे ज़ाद गलत होगा एक simple इसको एक मैं translate करता हूं real life example क्या हुआ था dead scheme से फ्रैंक्लीम की schemes जब बंद हुई थी बंद होने से पहले वो top performance में आती थी simple था क्योंकि underline जो papers में उन्होंने इंवेस्ट करके थे वो lower rated papers थे अगर आप compare करेंगे दूसरे जिसमें triple A rated papers है और ये वाला short term fund में जिसमें lower rated papers है तो obviously return जादा दिखाएगा लिकिर रिस्ट इसमें जादा लिया है तो लेमान इंवेस्टर से अगर कोई online portal पर लोग इन करके सिर्फ रिटर्स देखेंगे तो उन्होंने फ्रैंक्लीम की जिसमें जादा दिखा रहा था लिकिर उसमें underline risk भी बहुत जादा था ये सारे parameters को आप देखेंगे तो तब आपको रियालाइज होगा कि अच्छली किसी ने अवर परफॉर्पार्मान्स किया है मेरी जो लिस्ट बनी है वो सिर्फ प्रैक्टिकली इसी चीज़ को दिखते रहे कि आपने रिस्क इतना लिए अपने पॉर्फॉर्पॉल में और आपने सामने अल्फा जेनरेट किया कि नहीं कि सो माई लिस्ट बी ओन बैट लेकिन इसका यह मतलब में बहुत खराब सी में उसी पर आने वाली थी क्योंकि भले ही हम फंड के नाम बता रहे हैं जो कि अच्छा परफॉर्म किये हैं बुरा भी परफॉर्म किये मतलब यह नहीं है ना कि इस फंड में आप निवेश कर ले अगर नहीं किया है और निकल जा अगर करा है और घाटे में तो कवीता ऐसा बिल्कुल भी नहीं जैसा मैंने पहले भी कहा कि हमने क्योंकि लिमिटे नंबर आफ फंड की हम बात करें ऐसे बहुत सारे फंड हैं जो डेफिनिटली आपके पॉर्टफॉलियो में हो सकते हैं जरुरी नहीं है कि जिन फंड की आपके पॉर्टफॉलियो में हो और चाहिए और उसके बाद क्योंकि जो सेक्टर रोटेशन होता है इसका मतलब यह उनका जो पॉर्टफॉलियो कंपोजिशन और बदल जाएं उसको ऐसा बलकुल भी नहीं होता है तो कभी-कभी ऐसा होगा कि जो best of funds है, best of fund managers एक certain period में perform नहीं करेंगे जैसे आपने बिलकुल सही कार शुरुआत में कि एक साल के basis पर आप investment decision नहीं लेते हैं but as an investor, आप definitely अपने portfolio को देखना चाहेंगे scorecard देखना चाहेंगे साल के आखिर में कि आपका portfolio, आपके जो funds हैं आपके portfolio नहीं कैसा perform किया पर जैसे मैंने पहले का, I think important चीज यह है कि आपको relative performance देखना है peer group के मुकाबले में देखना है, benchmark के सामने में और जैसे मैंने पहले भी कहा कि again कितना risk लिया, कितनी volatility है वो सब factors को देखना है क्योंकि अगर इतना असान हो कि आप सरफ XIR देखके decide करें तो फिर बहुत ही असान हो जाएगा, mutual fund में invest करना काफी असान है, लेकिन इतना असान नहीं होना है, जैसे कभी कभी लगता है कि आपको off the shelf आपने को जैसे मैंने का कि शायद portfolio quality इन से बहतर भी हो सकती है और हो सकता है अगले साल में वो इन से बहतर परफॉर्म करें तो I think important है, देखें आप कि उनकी strategy क्या है, philosophy क्या है portfolio composition कैसा है और किस तरीके से अनना return generate क्या बहुत ही important है कितना risk लिया और कितनी volatility आपको जिननी पड़ी, वो सिटन के लिए बहुत important है एक point मैं add करूँगा यहाँ पर जो fund philosophy के बारे में है so आप value oriented, growth oriented, momentum क्या है so I'll just एक point यहाँ से बढ़ाऊंगा जो प्रशान जैन HDFC के funds manage करते थे, तो उन्होंने एक period था जब उन्होंने PSU में बहुत जादा invest किया था so he was more on the value side so market growth को देख रहा था so उनके सारी scheme चीज़े उन्डर परफार्म कर रही थी आप देखेंगे HDFC equity fund हो या जो भी उनके जो flexi caps हो गरे है so यह उन्डर परफार्म कर रही थी क्योंकि उस समय उन्होंने उन companies को चूज किया था जो बोलते थे कि undervalued है और यह कभी न कभी turn around करेंगी तो तीन साल था जब उनका पूरा performance under performance था और जब यह theme पकड़ी तब यह पूरा return उन्हें cover up कर थे top of the charts आगे so आप अगर इसे compare करेंगे जब उनकी philosophy थी कि undervalued stocks को मैं खरीद रहो इनका potential अच्छा लग रहा है तो उस समय उन्हें चार्ट्स में नीचे थे लोगे लोगे परफॉर्मिंग फंट्स थे लेकिन वो turn around होते ही वो सिधा top of the charts आगे so एक investor को क्या देखना है सिर्फ scheme का performance नहीं उनको देखना है कि आपकी risk profile के साथ मैच कर रहा है आपकी thinking के साथ मैच कर रहा है आपकी time lines के साथ मैच कर रहा है और बहुत सारी schemes है ऐसा नहीं कि इससे यही सही है और यह गलत है it's about कि आपके लिए appropriate किया है बलकुँ तो चलिए मेरे खाल से large caps की बात करते हैं तो आप से शुरू करते हैं कौन से funds आपकी list पर है दही कविता large cap I think बहुत ही important category है obviously equity funds के अब बात करें और अब top two funds की बात करें 2030 के अंधर तो एक निपोन इंडिया large cap fund और एक ऐसे ऐसे approved blue chip fund यह दो fund है मुझे लगता है उने काफी अच्छा perform किया है और वही जो parameter जैसे मैंने पहले खा consistently काफी समय से यह अच्छा perform करें जब तो large cap तो अच्छा नहीं कर रहे हैं जी बिल्कुल I think important है किसी भी large cap fund manager के लिए ऐसे समय में जबकि segment जो है वो under pressure है और फिर वहां पर अगर आप consistently benchmark को beat करके आप अगर perform करते हैं तो definitely इन दोनों funds ने काफी अच्छा काम किया है तो इनकी stock selection और portfolio design किस तरह की है अगर हम composition की बात करें तो आइसे जो निपोन इंडिया large cap fund है उसमें करीब-करीब 80% जो है वो large cap में है जो large cap में है ICICI में क्या है इनका हमेशा जो philosophy रहा है थोड़ा value और थोड़ा sector rotation जो I think उनके लिए हमेशा काम करता है यहां पर और निपोन इंडिया का अच्छी अगर देखें निपोन as a fund house I think important point में यहां पर बनाना चाहूंगा over the last couple of years जो उनकी investment philosophy उनका investment process जो बना है उनकी जो strategy है वो differentiation to benchmark जिस तरीके से वो किस sector में over weight करना है किस sector में under weight करना है और जो discipline है investment process में I think उसका result यह है कि आप काफी categories में अगर आप देखेंगे तो निपोन के funds जो है वो top performing funds में consistent तो मतलब यह funds जोखिम जादा लेते हैं ने ऐसा नहीं है बिल्कुल बिल्कुल ऐसा नहीं आपको यह भी देखना है कि आपकी जो philosophy है और उसके हिसाब से और फिर आप कहां देख रहे हैं कि बेंचमार्क के सामने किस sector में आपको ओवर weight रहना है consistently तभी काम करती है जब आप यह ध्यान रखते हैं कि आप ज़रोर से ज़्यादा risk नहीं ले रहे हैं साथ ही आप जैसा मैंने कहा important factor यह है कि समय पे आप किस sector में आपको overweight रहना है किस sector में आपको underweight रहना है क्योंकि वहीं आप alpha generate कर सकते लाज किकly बहुट आपको थोड़ी चैनिंग होगीIB और कॉई भी विवर आप हर 5 मीन आप अप địgow में दीखुए है कि कर आपको यह बतलाव करना करें आपको अब पहुट आप करते हैं बहुट आप तो हर आप बना भाव सबांव करना चलिए, लाज़काप में कि दूब निराश किया? ओके, इंवस्टेश मेट नहीं किया, मैं में फिर्फंस के नाम लिए. आप उस शब्टे है, ठीक है. Okay, so AXIS Blue Chip Fund and Taurus Large Cap Fund. यह काफी समय से नहीं underperform कर रा, AXIS Blue Chip Fund. So exactly, मैं ही बता रहा हूं कि परेमिटर्स हमारे लेक्टम क्लियर थे. Simple कि आप रिस्क इतना ले रहे हैं, उसके सामने आप अलफा कितना जन्रेट कर रहे हैं. So यह ratio match नहीं कर रहा था. So they're taking far more risk in terms of the returns that they've generated. It's simple this parameter. What a philosophy of AXIS Blue Chip. So I think there are a lot of changes internally, so I think you'll have to wait and see कि जब नई टीम पूरी चरह से टेक और करके अपना, because you know, आप को एक हुआ चीज समझ नहीं, कोई भी fund house में, AXIS particularly equity portfolios के बहुत जादा बढ़ा था. And अगर कोई एक चीज में बताऊंगा, कि अगर कोई fund अपने कोई stocks बेच रहा है, तो इसका मतलब नहीं कि उस stock पर उनका negative call है. उन्हें कई बार अपनी holdings को trim करना होता है, क्योंकि वो liquidity risk भी हो जाता है, कि बहुए उन्हें exit करना है, तो इतनी बड़ी holding एक साथ market में बेच नहीं पाएंगे. So, बहुत सारे parameters होते हैं, कई बार में investors से मिलता हो, कहते हैं कि हमने क्या किया कि फैक्ट शीट ले ली, तो उनमें जो-जो schemes हमने वो ही stocks करी लिया. I think यह सब चीज नहीं करना चाहिए, because अगर मान लीजे, एक particular scheme है, जिनकी भारती एक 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 होल्डिंग बहुत साथा है, और वो समझते हैं कि कभी मुझे exit करना हो, तो एक साथ वो holding market में बेच नहीं सकते हैं, तो वो धीरे-दीरे उसमें trim करते हैं, तो तो प्राइब नहीं सकते हैं, क्योंकि भारती एक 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 करते हैं, क्योंकि कभी भी उन्हें exit करना होगा, तो इतनी बड़ी होल्डिंग उ मार्केट में एक पर आक सकते हैं. तो अगर कहीं पर कोई news report में चप गया कि ICIS या blue chip fund ने भारती एटल से बेचा इतना exit किया तो कोई investor उसे बेचना चालू कर दे ऐसा नहीं है अगर हम percentage returns देखें जो मैं बता रहा हु कि रिटर्स प्रिटन्स में जाही नहीं रहु हो मैं सिर्फ अपनी रिस्क कितना लिया आपने विजाब्स उसके सामने आलफा कितना जिनरेट किया इन दो स्कीम में रिस्क मैंने ज्यादा देखा लेते हैं लेकिन इतना ज्यादा अप आपने create किया नहीं है so then it is a mismatch so purely basis on that तो एक दो तमाही में अगर कोई बना रहे है इस फंड की philosophy विश्पास रखे तो या क्या ये मुनाफू में तब्दील हो सब्सक्राइब करना था अगर आप बेंचमार्क से ज्यादा और आप अथना अल्फा जिंडरेट महीं कर रहे हूँ so then it is not making sense तो या तो मैं इंडेक्स फंड में सिधा इंवेस्ट कर दो I mean that is a very simple thing to do कि मेरा बेंचमार्क then I am not worried about alpha I am just saying कि जितना मेरा risk आप बेंचमार्क एइस गाउतना ही मुझे मिल रहे तो आप इंवेस्टर के भी हाफ पे जाधा risk ले रहे और उतना alpha generate नहीं कर रहे है तो यह तो आप risk करें लाज और मिट करें तो करीब करें 50% आलोकेशन वहां पर लाज कैप में 36% मिट कैप में और 10% स्मॉल कैप में I think क्या उनके लिए काम किया है basically एक तो well diversified portfolio है I think इनकी जो overall strategy है जैसा मैंने पहले भी कहा वो work out की है यहां पर इसमें कि इन्होंने उन companies को देखा है लाज कैप में जो बहुत ही established companies है और मिट कैप में जो you know obviously high growth companies है so as a combination I think यह काफी अच्छे से काम किया है और अभी a fund की performance consistently अच्छी होती जा रही है पिछले एक दो साल से और मुझे लगता है आगे जाके भी जिस तरह इनका composition है वो अच्छा करेगा मौतिलाल की अगर हम बात करें तो करीब करीब 42% जो है करीब large cap में और 50% around mid cap और बाकी थोड़ा सा exposure जाए तो small cap के अंदर है यहां पर इन्होंने concentrated bet लेते हैं थोड़ा सा 35-36 stocks इनके portfolio में रहते हैं और इनका जो focus रहता है उन companies पर रहता है जो sector के leaders हो और जिनमें you know product differentiation हो या फिर इनकी जो strategy है वो से अलग हो अगर जैसे हम इनकी top stocks की जैसे बात करें तो सारे के सारे जो stocks हैं उनके काफी अच्छा perform किया जैसे ट्रेंट हो गया global health, inter-globe aviation, EMS की बात करें तो Keynes Technology, right और new age companies में Zomato तो उन्होंने जो combination बनाया है जैसे मैंने का एक तो I think जो concentrated portfolio है और जो mix है जो तेके आपको trend देखना है हमने देखा है के new age company, EMS जो एक नया एक बड़ा sector उबर के आ रहा है उस पर अगर आप timely चले गए और आपने सही exposure लिया तो आप investor के लिए सही performance कर से और I think most of the fund different categories में में चुना है जो उनकी सब का बीटा जो है एक से नीचे है तो I think बहुत उस चीज का बहुत ध्यान अखा है कि बहुत ज़्यादा risk उन्होंने ना लिया बहुत ज़्यादा volatility वहां पर ना हो और उसके बाद उन्होंने जो है अलफा जनरी जब की मौके बहुत है बिड़काप जोनों का universe अगर हम देखें तो फन मंच पर बहुत सारी opportunity है और I think हमेशा यह बात हो रही है कि क्या overheated है या नहीं है पर I think जिस तरह के scenario में हम हैं देखें इंडिया के अगरा बात करें political stability है globally और इंडिया के अगरा बात करें कुछ quarters की बात है definitely interest rate peak हो चुके हैं आप interest rate कर देखेंगे उस scenario में तो definitely made and small हर सेग्मेंट में कुछ pocket रहेंगे जहां पर आपको लगेगा के valuation में थोड़ा से issue है but I think universe बहुत बढ़ा है small cap में तो बहुत ही बड़ा universe है mid cap में मुझे लगता है कि चाहिए थोड़ा expand करने का समय है उसको but I think clearly defined universe है आपका 150 stocks और differentiation वहीं आता है stock picking में कितना weight आप कितने stock कैसे देखेंगे तो I think दोनों के strategy थोड़ी अलग है but I think both the funds have done very well आपके ने large and mid cap category so in fact यह एसी category है जिसमें मुझे कोई भी unusual you know data नहीं दिखा for example सारे funds जो है जितना risk कुनों ने लिया I think they have done reasonably well सो मुझे इसा कोई scheme दिखा नहीं कि हम सिर्फ बुलने के लिए कोई नाम कोई देने के लिए जिसमें किसी में निराश किया you know something which was unfair to the investor so I think large mid cap is a very good segment to be from investor point of view बता रहा हूं है कि यह एक बहुत अच्छी category है जिसमें आप अपना पैसा लगा सकते हैं large cap जिसमें पहले बात की large cap में alpha generate करना is becoming more and more difficult क्योंकि 100 company हैं nifty index ही 50 हैं weightages हैं already तो benchmark को beat करना मुश्किल हो रहा है अगर आप थोड़ा उसके उसमें जो you know excess generate करना चाहते है large and mid perfect category आ जाती है जिसमें आपको top 250 stocks का exposure तो ही प्लस थोड़ी liberty होती fund manager के माद जो चुन के अगर small cap लेना चाहें तो ले सकते हैं so I think large and mid cap has done well मुझे कोई नाम मिला नहीं ऐसा है जो unusual है fair point fair point in association कि झाहें अप उसन नहीं आपकोई तो झाहें लेकिन झाल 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 झाल